हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Ncert ट्यूटोरियल के ऊपर। और यहाँ पर आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ के Geography के चैप्टर नंबर फाइव को, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है natural vegetation and wildlife. यानी कि इस चैप्टर में हमें पढ़ना क्या है, इस चैप्टर में हमें पढ़ना है natural vegetation के बारे में और साथ में wildlife के बारे में जानना भी है। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले तो हमारे लिए यह समझना जरूरी हो जाता है कि आखिर ये natural vegetation होता क्या है, किस चीज को हम natural vegetation कहते हैं और साथ में किस wildlife की बात की जा रही है। तो यहाँ पर यह चीज हम जरा सा देख लेते हैं। देखिए, अगर हम सिंपली बात करें तो सिंपली सबसे पहले वर्ड हमारे सामने क्या है, सिंपली सबसे पहले वर्ड है Vegetation. ये Vegetation क्या होता है? Vegetation सिंपली कहने का मतलब यह है कि भाई देखिए, किसी भी एक खास क्षेत्र में, किसी भी एरिया में, मान लीजिए कि आपका कोई गांव है तो उस गांव के आसपास के इलाके की बात कर लें, या फिर एक राज्य की बात कर लें, या फिर कोई भी क्षेत्र हो, आपका जिला हो सकता है, तो उस खास जिले में, उस खास क्षेत्र में उगने वाले जितने भी आपके प्लांट्स हैं, जितने भी पौधे हैं, पेड़ हैं, मतलब जितनी भी वैरायटी हो सकती है, वो उस इलाके की क्या है, Vegetation कहलाएगी। ठीक है, Vegetation क्या होता है समझ गए। अब यहां पर इसी से जुड़ा हुआ वर्ड आ गया क्या, natural vegetation. ये natural vegetation क्या होता है? Natural vegetation कहने का मतलब यह है कि natural vegetation refers to a plant community which has grown naturally without human aid and has been left undisturbed by humans for a long time. Vegetation का मतलब क्या, एक खास क्षेत्र में उगने वाले सभी पेड़ पौधे या फिर घास, जो भी आप कह लीजिए प्लांट्स को, ठीक है। और natural vegetation कहने का मतलब क्या कि किसी क्षेत्र में, किसी क्षेत्र में वैसा Vegetation, वैसा प्लांट्स का एक कम्युनिटी जो कि नेचुरली आया है, जिसमें ह्यूमंस ने किसी भी तरीके का इंटरवेंशन नहीं किया है, वहां पर ना हमने कोई जाकर पेड़ लगाया है, ना वहां से कोई पेड़ काटा है, वो खुद ब खुद ग्रो हुआ है और खुद ब खुद नेचुरली वहां पर वो पनपा है। तो ये क्या हो गया, natural vegetation. तो समझ गए कि Vegetation क्या होता है और natural vegetation क्या होता है। और यहां पर हमें चैप्टर में इसी चीज के बारे में पढ़ना है, यानी कि जो प्लांट्स किसी खास क्षेत्र में उगते हैं उनको हम समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए हम शुरुआत करते हैं चैप्टर। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूं, अब आपके लिए पढ़ना आसान होगा। तो यहां पर सबसे पहले कहा जा रहा है कि have you observe the type of trees, bushes, grasses and birds in the field and parks in and around your school. क्या आपने अपने स्कूल के आसपास के ट्रीज, घास, झाड़ियां, चिड़िए और भी बहुत सारी चीजें देखी हैं क्या? तो भैया अब आप लोग तो स्कूल बहुत दिन से गए नहीं हो, तो स्कूल में देखोगे कहां से? आप अपने घर के आसपास ही देखते होगे पेड़ पौधे, झाड़ियां, या फिर घास देखते होगे सुंदर सुंदर, बहुत सारे फूल भी होते हैं वहां पर, बहुत सारे चिड़िया चिड़िया भी उड़ती हैं, ठीक है। तो उन चीज को देखिए तो वहां पर आपको क्या पता चलेगा, क्या वो सभी एक जैसे हैं या फिर उनमें किसी भी प्रकार का वेरिएशन आपको देखने को मिलता है? तो भैया वेरिएशन देखने को मिलता है, यानी कि आप जब देखते हैं तो क्या सिर्फ एक पेड़ आपको देखने को मिलता है? नहीं, कई सारे तरीके के पेड़ होते हैं, कई तरीके के पौधे होते हैं, कई तरीके के फूल होते हैं, कई तरीके के घास होती हैं, बहुत तरीके के वेरिएशन आपको देखने को मिलता है। समझ गए? और यहां पर यही बात कहा जा रहा है, India being a vast country, you can imagine the types of bioforms available throughout the country. यहां पर एक वर्ड है बायोफॉर्म। बायोफॉर्म कहने का मतलब क्या? मतलब कि बायोलॉजी का फॉर्म, बायोलॉजिकल फॉर्म। मैं क्या हूं? एक बायोलॉजिकल एंटिटी हूं। उसी तरीके से बहुत सारे क्या हो सकते हैं, बायोलॉजिकल फॉर्म हो सकते हैं। तो उसी चीज की बात की जा रही है, बहुत तरीके के बायोफॉर्म्स, बहुत तरीके के प्लांट्स, बहुत तरीके के एनिमल्स, बहुत तरीके के आपको घास, बहुत तरीके के आपको मछलियां इंडिया में पाई जाती हैं, क्योंकि इंडिया क्या है, एक प्रकार का वास्ट कंट्री है। वास्ट कंट्री का मतलब क्या? वास्ट कंट्री कहने का मतलब है कि भाई इंडिया साइज में भी बहुत बड़ा है, इंडिया में वेरिएशन भी बहुत ज्यादा है। आपको कहीं पर आपको माउंटेन्स देखने को मिलेंगे, कहीं पर डेजर्ट मिलेगा, कहीं पर प्लेन मिलेगा, कहीं पर प्लेटो मिलेगा। तो इस वजह से क्या है, इंडिया में बहुत ज्यादा वेरिएशन है। अब यहां पर कुछ बातें बताई गई हैं जहां से आपको वन मार्क्स वाला क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर कुछ बड़ा क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। यहां पर सिंपली कहा गया है our country India is one of the 12 mega biodiversity countries of the world. 12 mega biodiversity कहने का मतलब क्या है? मतलब यह है कि दुनिया में वो देश जिनमें बहुत ज्यादा वेरिएशन है, मतलब बहुत प्रकार के जीव रहते हैं, बहुत प्रकार के पेड़ पौधे हैं, बहुत प्रकार की मछलियां हैं, तो सबसे ज्यादा वेरिएशन वाला जो देश है ना, उन विश्व के जो 12 सबसे ज्यादा वेरिएशन वाले देश हैं उनमें से एक भारत भी है। ठीक है, अब यहां पर बात की गई है कि कितने प्लांट्स हैं, कितने वेरिएशन हैं। तो यहां पर कहा गया है कि इंडिया में 47,000 प्लांट स्पीसीज मौजूद हैं और इस मामले में इंडिया क्या है, वर्ल्ड में टेंथ पोजीशन है। किस मामले में? प्लांट स्पीसीज की संख्या के मामले में। और साथ में एशिया में क्या है, फोर्थ पोजीशन है। एशिया में कितना? Fourth position. इसको ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन बन सकता है आपका वन मार्क्स का क्वेश्चन। ठीक है, इसके अलावा इंडिया में 15,000 फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, यानी कि जिनसे फूल उगते हैं उन प्लांट्स की बात की जा रही है। और ये पूरे वर्ल्ड में 6% नंबर है, यानी कि वर्ल्ड में जितने भी आपको फ्लावरिंग प्लांट्स हैं उनमें से 6% इंडिया में पाए जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा इंडिया में बहुत सारे नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स भी हैं, यानी वैसे प्लांट्स जिनमें आपको फूल नहीं उगते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल फर्न्स हो गए, अलगी हो गए, फंगी हो गए, ये सारे हो गए।
और इंडिया में आपको करीब 90,000 स्पीसीज के एनिमल्स मिलते हैं, यानी एनिमल्स की स्पीसीज का वेरिएशन कितना है, 90,000, ठीक है। इसके अलावा इंडिया में बहुत प्रकार के आपको फिशेस और भी बहुत तरीके के आपको जीव जंतु देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब यहां पर natural vegetation की बात की जा रही है कि natural vegetation क्या होता है, ये तो हमने आपको पहले ही बता दिया है, लेकिन मैं फिर से बता देता हूं कि किसी एक खास क्षेत्र में जो हमारा प्लांट्स या फिर प्लांट कम्युनिटी पूरा, मतलब मान लीजिए कोई जंगल है, उस जंगल में 1000 साल से कोई नहीं गया है, तो वो जंगल क्या हो गया, एक प्रकार का natural vegetation हो गया। लेकिन आपने अपना जो गार्डन लगाया है, जहां पर कि आपने 100-200 मान लीजिए पौधे आपने लगाए हैं, फूल उगते हैं और भी चीजें होती हैं, क्या वो natural vegetation है? जी नहीं। आपका जो गार्डन है वो vegetation है, लेकिन नेचुरल नहीं है, क्योंकि वो आपके इंटरवेंशन से उगा है, वो खुद खुद ब खुद वहां नहीं आया है। लेकिन जो आप जंगल देखते हैं, जंगल में जो आपको एनवायरमेंट देखने को मिलता है वो एक प्रकार से natural vegetation है, क्योंकि वहां पर ह्यूमन ने इंटरवेंशन नहीं किया है। अगर ह्यूमंस ने जाकर कोई इंटरवेंशन कर दिया, मान लीजिए कि कोई प्लांट आपने जाकर लगा दिया, वहां से कुछ काट लिया, कुछ भी किया इंटरवेंशन, तो फिर वो नेचुरल नहीं रह जाता है। नेचुरल कहने का मतलब ह्यूमंस का किसी भी प्रकार का इंटरवेंशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब यहां पर आगे यही बात कही गई है कि ये जो आपका natural vegetation है ना, इसको वर्जिन vegetation भी कहा जाता है। ये भी वर्ड ध्यान रखिएगा, वन मार्क्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, वर्जिन vegetation क्या होता है या फिर natural vegetation क्या होता है। सिंपली कहें तो natural vegetation और vegetation में क्या अंतर है, ये सारे पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा यहां पर कहा जा रहा है एक पॉइंट जो मैंने कहा वही, कि जो आप क्रॉप्स उगाते हैं, यानी जो खेती होती है, जो फ्रूट्स हम उगाते हैं अपने गार्डन में और भी जगहों पर, या फिर और भी किसी भी तरीके से आप कोई प्लांट अगर उगा रहे हैं, तो वो आपका vegetation होता है, लेकिन natural vegetation नहीं होता है। तो मेरे ख्याल से आप natural vegetation को क्लियरली आप समझ गए होंगे। अब यहां पर कहा जा रहा है द वर्जिन vegetation, ये आपको इंपॉर्टेंट है, यहां पर एग्जॉटिक, एग्जॉटिक क्या होता है ये इंपॉर्टेंट है। Virgin vegetation which are purely Indian and are known as endemic or indigenous species, but those which have come from outside India are termed as exotic plants. Virgin vegetation का मतलब क्या? मतलब कि ह्यूमंस का कोई इंटरवेंशन वहां पर नहीं हुआ। लेकिन इसमें भी दो प्रकार के आपको प्लांट्स आ जाते हैं। पहला तो आपका है जो कि इंडिया का मूल है, मतलब कि हजारों सालों से, 2000 साल से, मतलब हमेशा से इंडिया में ही वो उग रहा है। लेकिन कुछ प्लांट्स हैं जो कि इंडिया में पहले नहीं उगा करते थे, उनके बीज कहीं से आ गए या फिर ह्यूमंस उसको लेकर आए या फिर किसी भी तरीके से वो अगर आ गए यहां पर और वो किसी जंगल में खुद ब खुद उग जाते हैं, तो वो क्या हो गए, आपके एग्जॉटिक प्लांट्स हो गए। मतलब कि वो यहां के नहीं हैं, कहीं और के हैं प्लांट्स, जैसे अमेरिका के हैं, यूरोप के हैं, अफ्रीका के हैं, लेकिन वो यहां पहुंच गए हैं और यहां पर वो उगने लगे हैं, तो वो क्या हो गए, एग्जॉटिक प्लांट्स हो गए। ठीक है, क्लियर है।
अब यहां पर आगे आपके सामने एक चीज है flora और fauna. ये flora fauna क्या होता है ये जरा सा हमें समझना है। Flora सिंपली कहें तो flora कहने का मतलब है कि जितने भी आपके पास प्लांट्स वगैरह हो गए ना, वो आपका flora हो गया। क्या यहां पर लिखा गया है? यहां पर लिखा गया है the term flora is used to denote plants of a particular region और पीरियड। यानी कि आज के समय में हमारे जिले में जितने भी आपके प्लांट्स होंगे उनको कहेंगे कि भैया ये हमारे जिले का flora है। समझ गए? मेरे गांव में, मेरे गांव के बगल में जो हमारा जंगल है वहां पर हम क्या कहेंगे कि ये हमारा flora है। मतलब क्या कि ये हमारा एक प्लांट कम्युनिटी है जो कि हमारे एक खास रीजन में पाया जा रहा है, ठीक है। अब इसी तरीके से जो एक खास इलाके में आपको जानवरों की स्पीसीज होगी, जो जानवरों का कम्युनिटी होगा, वो क्या कहलाएगा? Fauna कहलाएगा। Fauna मतलब कि मैं अगर कहीं पर बैठा हूं, मेरे गांव के अगल-बगल या फिर मेरे गांव के अगल-बगल कोई आपको जंगल है, वहां पर जो जानवरों की कम्युनिटी है ना, उसको क्या कहेंगे? Fauna कहेंगे। Flora का मतलब क्या? प्लांट्स की कम्युनिटी। Flora में क्या आ जाएगा? Flora में आपको आ जाएगा क्या? Flora में आपको जितने भी आपको प्लांट स्पीसीज हो गए सारे आ जाएंगे। जैसे यहां पर आप देख सकते हैं ये प्लांट भी flora में है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, मतलब जो भी प्लांट स्पीसीज आप देखिएगा वो क्या हो गया? Flora का हिस्सा हो गया। Flora क्या हो गया? किसी एक खास इलाके में पाए जाने वाले जितने भी प्लांट हैं, प्लांट कम्युनिटी है, वो आपका flora हो गया। और साथ में flora आपका टाइम से भी रिलेटेड है। मतलब flora कहने का मतलब कि अभी के समय में, आज के समय में मेरे इलाके में जो प्लांट स्पीसीज मौजूद हैं सभी flora का हिस्सा हो गए। आज का flora और दो चार साल बाद का flora अलग होगा। क्यों? आज जो प्लांट्स हैं वो दो चार साल बाद नहीं होंगे, दो चार साल बाद नहीं आ जाएंगे। तो flora जो वर्ड है वो आज के समय में, मतलब टाइम के साथ भी जुड़ा हुआ है। आज के समय में मेरे इलाके में जो प्लांट स्पीसीज सारे मौजूद हैं वो flora हो गया। उसी तरीके से fauna में क्या आ जाएगा? Fauna में जितने भी आपके प्लांट स्पीसीज हैं, सॉरी एनिमल स्पीसीज हैं, वो आपके fauna आ जाएंगे। मतलब कोई आप अगर जाते हैं कहीं पर घूमने जंगल में या फिर कोई पार्क में जाते हैं, जो नेशनल पार्क होते हैं वहां पर जाते हैं, वहां पर जितने भी आपके स्पीसीज मौजूद हैं, एनिमल स्पीसीज जो कि उस एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, वहीं के वो हैबिटेट हैं, तो वो क्या हो गए? उस इलाके के fauna हो गए। तो flora और fauna क्लियरली समझ गए। तो यहां पर flora fauna में आप डिफरेंसेस ऐसे देख सकते हैं कि जितने भी प्लांट स्पीसीज हैं वो क्या हो गए? Flora हो गए, और जितने भी आपके एनिमल स्पीसीज हो गए ये क्या हो गए? Fauna हो गए, ठीक है। अब इसको आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं।
तो यहां पर क्या कहा जा रहा है, यहां पर कहा जा रहा है this huge diversity in flora and fauna kingdom is due to the following factors. अब यहां पर कहा जा रहा है कि देखिए flora जो होता है या फिर fauna जो होता है, मतलब कि जो प्लांट स्पीसीज का कम्युनिटी है, जो एनिमल स्पीसीज का कम्युनिटी है, वो बहुत बड़ा होता है, उसमें बहुत बड़ा वेरिएशन होता है। मतलब कि एक आपको जानवर नहीं मिलेगा, हजारों की संख्या में आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा। कितना वेरिएशन? तो भैया यही तो हमने देखा था कि हमारे पास 47,000 टाइप्स ऑफ प्लांट स्पीसीज है इंडिया में, साथ में हमारे पास क्या है, 15,000 ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स के स्पीसीज हैं और इसके अलावा 90,000 स्पीसीज ऑफ एनिमल्स हैं। तो इतना वेरिएशन आया क्यों? हमारे देश में इतना ज्यादा वेरिएशन है क्यों? हमारा देश वर्ल्ड के 12 मेगा बायोडाइवर्सिटी कंट्री में क्यों आता है? ये अब हमें समझना है कि हमारे देश में इतना वेरिएशन क्यों है, कैसे है, क्या रीजन है, अब उसको हम समझते हैं। अब यहां पर देखिए, यहां पर आपको कई सारे आपको पॉइंट समझने हैं या फिर कई सारे बातें समझनी है जिनके वजह से ये पूरा वेरिएशन हमारे देश में आ रहा है। तो वेरिएशन की बात करें तो कई सारे factors हैं जिसकी वजह से किसी एक खास इलाके में जानवर डिफरेंट टाइप के होते हैं, दूसरे में डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो उसमें सबसे पहले हम क्या देखने वाले हैं, रिलीफ फीचर के बारे में देखने वाले हैं। रिलीफ का मतलब क्या होता है? रिलीफ कहने का मतलब होता है कि किसी भी खास इलाके का टोपोग्राफी क्या है, मतलब कि हमारा जो वो इलाका है वो कैसा है, वहां पर क्या, वहां पर प्लेन इस तरीके का प्लेन है या फिर वहां पर सी है, वहां पर प्लेटू रीजन है या फिर माउंटेन है या फिर इस तरीके के माउंट एवरेस्ट जैसे बड़े-बड़े माउंटेन हैं। तो मतलब वहां का जमीनी, जमीन का स्ट्रक्चर कैसा है, जमीन पर माहौल कैसा है, जमीन की ऊंचाई कितनी है, ये सारे आपको टोपोग्राफी होती है। और यही एक चीज है जो कि काफी ज्यादा इंफ्लुएंस करती है, ठीक है। यहां पर देखिए, अब बोलेगा सर जमीन इधर उधर है तो उससे क्या फर्क पड़ता है? उससे फर्क पड़ता है, क्या फर्क पड़ता है देखते हैं। तो यहां पर आपसे पूछा जा रहा है एक सवाल, do you expect the same type of vegetation in mountains, plateau and plain areas और इन ड्राई एंड वेट रीजन्स? क्या आप ऐसा चाहते हैं या फिर आप ऐसा सोचते हैं कि जो ये अलग-अलग एनवायरनमेंट वाले इलाके हैं, कहीं पर माउंटेन है, कहीं पर प्लेटू है, कहीं पर प्लेन एरिया है, कहीं पर ड्राई रीजन है, कहीं पर वेट रीजन है, क्या सभी जगहों पर सेम Vegetation उग सकते हैं? क्या उग सकते हैं? जी नहीं, नहीं उग सकते हैं। क्यों नहीं उग सकते हैं? इसलिए नहीं उग सकते हैं क्योंकि सभी रीजंस का जो क्लाइमेट है और भी जो चीजें हैं, वहां पर जो वाटर का अवेलेबिलिटी है, सनलाइट है, बहुत सारी चीजें हैं ना, वो डिफर करती हैं और बहुत सारे प्लांट हैं, उनकी रिक्वायरमेंट अलग-अलग होती है, तो सभी प्लांट सभी जगहों पर नहीं उग सकते हैं। जैसे कुछ प्लांट हैं उनको बहुत ज्यादा पानी चाहिए, तो वो क्या आपको रेगिस्तान में उगने पाएंगे? नहीं उगने पाएंगे, वो मर जाएंगे। कुछ प्लांट हैं उनको थोड़ा सा पानी चाहिए, तो क्या वो रेगिस्तान में उग सकते हैं? जी हाँ, उग सकते हैं। कुछ प्लांट हैं जिनको क्या चाहिए, जिनको जड़ें नीचे तक जानी चाहिए, तो वो क्या वो पहाड़ों पर उग सकते हैं? जी नहीं, नहीं उग सकते हैं। तो मतलब क्या है? मतलब है कि अलग-अलग इलाके में अलग-अलग प्रकार के प्लांट्स उगते हैं जो कि उस टाइप के एनवायरनमेंट में, कंडीशन में सरवाइव कर सकते हैं। वो प्लांट, मान लीजिए कि कोई प्लांट है जो कि आपका पानी दलदली इलाके में मौजूद है, उसको आप अगर माउंटेन पे ले जाकर अगर लगा देते हैं तो वो नहीं उगेगा, क्योंकि उसको जितना पानी चाहिए उतना पानी नहीं मिल रहा है, जितना सनलाइट चाहिए उतना सनलाइट नहीं मिल रहा है, उसको जैसा जड़ लगाने के लिए जमीन चाहिए वो उसे नहीं मिल रहा है। इस वजह से हमें क्या देखने को मिलता है, बहुत ज्यादा वेरिएशन देखने को मिलता है। समझ गए? और यहां पर कहा जा रहा है कि जो लैंड का नेचर है ना, यानी किस प्रकार की जमीन है, वो Vegetation के टाइप को क्या करती है, प्रभावित करती है। अब यहां पर कहा जा रहा है कि देखिए एक और चीज है कि जो फर्टाइल लेवल जमीन होती है, यानी जो समतल जमीन होती है, जो उपजाऊ जमीन होती है, उसको जनरली एग्रीकल्चर में यूज किया जाता है। इसके अलावा जो अनड्यूलेटिंग और रफ टेरेन होते हैं, यानी जो पहाड़ के ढलान वाले जैसे इलाके होते हैं, वहां पर ग्रासलैंड उगते हैं या फिर वुडलैंड डेवलप होते हैं, और वो अलग-अलग प्रकार के Wildlife को क्या करते हैं, सपोर्ट करते हैं। अब यहां पर अगर हम देखें तो यहां पर कहा जा रहा है कि जैसे अगर आप देखिए तो यहां पर सबसे अच्छा जमीन कौन सा है प्लांट्स या फिर सभी Vegetation को उगने के लिए, ये इलाका है प्लेन। क्यों? क्योंकि यहां पर जमीन समतल है, पानी भी अच्छी मात्रा में है, प्लांट्स को जो न्यूट्रिएंट्स चाहिए वो भी मिलता है। लेकिन इसको हम क्या यूज करते हैं, इसको हम खेती के लिए यूज करते हैं, इसलिए हम प्लांट्स तो यहां पर उतना ज्यादा लगाते नहीं हैं। यहां पर का क्लाइमेट ही अलग हो जाता है, यहां पर सभी प्लांट सर्वाइव ही नहीं कर सकते हैं, इसलिए यहां पर इस रीजन का क्लाइमेट अलग होता है, तो यहां पर Vegetation भी डिफरेंट हो जाता है। माउंटेन रीजन में हमको ग्रासलैंड देखने को मिलते हैं, इस तरीके के ग्रीन ग्रीन ग्रासलैंड देखने को मिलते हैं, जैसे मैं आपको दिखाता हूं यहां पर। तो यहां पर अगर आप देखें तो एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, यहां पर देखिए इस तरीके के, इस तरीके से ये पूरा ढलान है। यहां पर ये ग्रासेस आप देख रहे हैं, जो कि ग्रासेस यहां पर उगे हैं, ग्रासलैंड बन गया है, क्योंकि यहां पर बड़े-बड़े पेड़ उतने ज्यादा संख्या में नहीं उग सकते हैं। जो भी पेड़ उगेंगे वो स्पेशल टाइप के पेड़ होंगे, तभी यहां पर उगने पाएंगे, सर्वाइव करने पाएंगे। ठीक है, तो यहां पर ये चीज तो आप समझ गए।
अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे सामने क्या है, सॉइल, कि भैया सॉइल कैसे प्रभावित करता है Vegetation को। अब यहां पर कहा जा रहा है कि the soil also vary over space, मतलब सॉइल भी एक प्रकार का नहीं होता है, कई प्रकार के सॉइल होते हैं, ये तो आपको भी पता है, आपने क्लास सेवेंथ में पढ़ा होगा सॉइल के बारे में, ठीक है। तो सॉइल की बात करें, शायद क्लास एट में भी पढ़ाया गया है सेकंड चैप्टर में सॉइल को, ठीक है। तो आपने सॉइल के बारे में पढ़ा होगा कि भाई सॉइल डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, अलग-अलग रीजन में अलग-अलग प्रकार के सॉइल होते हैं, और यहां पर, यहां पर डिफरेंट टाइप के सॉइल होने की वजह से भी आपको Vegetation अलग-अलग इलाके में अलग-अलग प्रकार का मिलता है। मतलब कि ऊपर हमने जैसे देखा कि जो हमारा रिलीफ फीचर है, जो हमारा लैंड है, वो अलग-अलग स्ट्रक्चर और अलग-अलग उसका फीचर होने की वजह से Vegetation वहां पर क्यों अलग-अलग उगता है, क्योंकि प्लांट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से प्लांट उगता है। बिल्कुल उसी तरीके से जो सॉइल है ये भी आपका वही काम करता है, क्योंकि अलग-अलग रीजन में डिफरेंट टाइप ऑफ सॉइल मौजूद हैं, तो वहां पर अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कुछ प्लांट सर्वाइव करते हैं, कुछ प्लांट सर्वाइव नहीं करते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो डेजर्ट में जो सैंडी सॉइल है वहां पर आपका मैंग्रोव फॉरेस्ट नहीं उग सकता है, यानी जो दलदली इलाके में उगने वाले प्लांट हैं वो नहीं उग सकते हैं, क्योंकि उनकी वाटर की रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा है, उसको स-, उसको ह्यूमिडिटी अच्छा चाहिए, उसको सनलाइट अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से चाहिए, वो सारी चीजें नहीं मिलेंगी। अगर आप उसको जाकर डेजर्ट इलाके में लगा भी दीजिएगा तो वो तुरंत मर जाएगा, वो सर्वाइव ही नहीं करने पाएगा, ठीक है। और यहां पर जो सैंडी सॉइल होते हैं, यहां पर आपको थॉर्नी बुशेस उग जाते हैं, कैक्टस उग जाते हैं। यहां पर क्यों? क्योंकि ये सर्वाइव करते हैं, जितनी वाटर रिक्वायरमेंट है वो आपको यहां पर पूरा हो जाता है, वो आसानी से सर्वाइव कर जाते हैं, ठीक है। यही चीज यहां पर समझाया गया है कि भाई डिफरेंट टाइप ऑफ सॉइल हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, डिफरेंट टाइप ऑफ Vegetation उगते हैं। यहां पर जैसे कहा गया कि भाई देखिए कॉटन जनरली कहां किस जमीन, जिस किस आपका सॉइल में अच्छा उगता है, तो भाई ब्लैक सॉइल में अच्छा उगता है। उसी तरीके से आप अलग देखिएगा, एग्रीकल्चर के बारे में पढ़िएगा तो वहां भी आपको पता चलेगा कि डिफरेंट टाइप ऑफ जो आपके क्रॉप हैं वो अलग-अलग सॉइल में लगाए जाते हैं, क्योंकि उनकी रिक्वायरमेंट अलग-अलग होती है और अलग-अलग सॉइल में उनकी रिक्वायरमेंट पूरी हो सकती है, इस वजह से। अब इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने आ जाता है क्लाइमेट। क्लाइमेट कैसे प्रभावित करता है हमारे Vegetation को, ये जरा सा हम देख लेते हैं। तो यहां पर बात करें तो यहां पर कहा जा रहा है the character and extent of vegetation are mainly determined by temperature along with humidity in the air, precipitation and soil. देखिए किस इलाके में कैसा प्लांट उगेगा, कैसा Vegetation होगा, ये डिटरमाइन होता है किन चीजों के द्वारा, टेम्परेचर के द्वारा। टेम्परेचर के अलावा क्या, टेम्परेचर के अलावा ह्यूमिडिटी, यहां पर ह्यूमिडिटी भी कहा गया है, प्रेसिपिटेशन का भी कहा गया है, सॉइल भी कहा गया है। तो सॉइल के बारे में तो हमने पहले ही पढ़ लिया कि भाई अलग-अलग रीजन में अलग-अलग सॉइल होता है, जैसा सॉइल रहेगा वैसे उसमें न्यूट्रिएंट मौजूद होंगे और वैसे ही प्लांट वहां पर उगने पाएंगे, जैसा वो न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करने वाले प्लांट्स होंगे उस हिसाब से।
बारिश, बारिश प्रेसिपिटेशन आपको पता है कि भाई बारिश होता है तो वाटर रिक्वायरमेंट पूरा होता है, जिससे कि क्या होता है प्लांट्स को सपोर्ट मिलता है। ज्यादा बारिश होगा तो ज्यादा वाटर, वाटर रिक्वायरमेंट वाले प्लांट उगेंगे, कम बारिश होगा तो कम वाटर रिक्वायरमेंट वाले प्लांट उगेंगे, ठीक है। इसके साथ ही एयर में ह्यूमिडिटी जो है ना वो भी बहुत मैटर करता है। क्यों? ह्यूमिडिटी कहने का मतलब क्या है, हवा में नमी कितनी है, हवा में वाटर वेपर्स कितनी मात्रा में मौजूद हैं। देखिए जो प्लांट्स होते हैं जब उनके ऊपर सनलाइट पड़ता है तो वो क्या करते हैं, इवापोरेशन करते हैं। अगर एयर में ह्यूमिडिटी ज्यादा होगी तो इवापोरेशन कम होगा और उनको वाटर रिक्वायरमेंट जो है पूरा टेम्परेचर वगैरह है वो उस तरीके से मेंटेन रहेगा। तो इस तरीके से क्या होता है, अलग-अलग प्लांट की रिक्वायरमेंट अलग-अलग ह्यूमिडिटी होती है। कुछ प्लांट को ज़्यादा ह्यूमिडिटी चाहिए, कुछ प्लांट कम ह्यूमिडिटी में भी सर्वाइव कर सकते हैं। तो यहां पर क्या होता है, ह्यूमिडिटी भी बहुत इंपैक्ट करता है, ठीक है। यहां पर टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब यहां पर आगे कहा जा रहा है कि देखिए जब आप हिमालयाज के स्लोप पर जाइएगा और जब हिल्स पर जाइएगा, पेनिनसुलर रीजन के हिल्स पर, पहाड़ों पर जाइएगा, जब आप 915 मीटर की हाइट से ऊपर जाते हैं ना तो वहां पर टेम्परेचर में फॉल शुरू होने लगता है, काफी फॉल होता है। और उसकी वजह से क्या होता है कि जो Vegetation है और जो उसका ग्रोथ है, यानी प्लांट्स कम्युनिटी और उसका ग्रोथ है, वो भी आपको फर्क देखने को मिलता है। और वहां पर ट्रॉपिकल से चेंज होकर सब ट्रॉपिकल टेम्परेट और अल्पाइन Vegetation में वो बदल जाता है। तो भैया यहां पर हुआ क्या, ये तो बिल्कुल समझ में नहीं आया, इसको थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं कि यहां पर हुआ क्या। अब यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर आपके सामने एक मैंने इमेज लिया है। इस इमेज में क्या यहां पर दिखाया गया है, यहां पर आपको ये जो पीला रीजन है ना, ये आपका है पूरा जो पीला रीजन आप देख रहे हैं, इसको मैं थोड़ा सा और जूम कर देता हूं। ये पीला रीजन आपका सब ट्रॉपिकल रीजन है। रेड वाला पूरा रीजन है ना, ये आपका ट्रॉपिकल रीजन है, जो भी रेड में आप देख रहे हैं। ग्रीन में आपका टेम्परेट रीजन है और साथ में ये आपका पोलर रीजन है, ऊपर वाला और नीचे वाला, ये आपका पोलर रीजन है। अब ये चीजें होती क्या हैं? ये चीजें होती हैं कि देखिए जो आपका इक्वेटर है वो तो बिल्कुल इससे बीच में से जा रहा है, इस तरीके से बीच में से आपका इक्वेटर जा रहा है, तो इक्वेटर के ऊपर आपको पता है कि भाई सनलाइट सीधे पड़ती है तो गर्मी ज्यादा होती है, टेम्परेचर ज्यादा होता है। तो जैसे जैसे इक्वेटर से आप दूर जाइएगा वैसे वैसे क्या होगा, वैसे वैसे आपका जो टेम्परेचर है ना वो आपका ड्रॉप करेगा, एवरेज टेम्परेचर ड्रॉप करेगा। इस रीजन में जो एवरेज टेम्परेचर है ना, येलो रीजन में ये डिफरेंट होगा एवरेज टेम्परेचर, ग्रीन रीजन में आपको एवरेज टेम्परेचर डिफरेंट होगा, यहां पर एवरेज टेम्परेचर डिफरेंट होगा। तो यहां पर यह चीज आपको किसके साथ मैच करती है, मतलब कि किसके साथ करती है, इस तरीके से। देखिए सनलाइट ऐसे पड़ता है इस तरफ, तो यहां पर ये जो इक्वेटर वाला इलाका है यहां पर गर्मी ज्यादा होती है, यहां पर कम होता है, यहां पर सबसे कम होता है। तो इस वजह से क्योंकि अर्थ का ऐसा शेप है, इस तरीके से कर्व शेप है, तो सामने वाले इलाके पर क्या होता है, धूप ज्यादा होता है। वहीं जो आपका ये जो रीजन है, जो पोलर रीजन है, यहां पर धूप कम होता है। तो इससे क्या होता है, इससे होता है कि आपका टेम्परेचर जो है वो ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल, टेम्परेट और हमारा क्या है पोलर, इसमें एक तरीके से बंट जाता है, पृथ्वी पर कई सारे हिस्से बन जाते हैं। अब यहां पर हमें पता चला कि भैया टेम्परेचर अप डाउन होने से क्या होगा, प्लांट्स अलग-अलग तरीके के उगेंगे। लेकिन पहाड़ों पर यह चीज कैसे लागू होती है? पहाड़ों पर लागू होती है, आपने पढ़ा होगा कि भैया देखो जब हम पहाड़ों पर ऊंचाई चढ़ते हैं ना तो क्या होता है, टेम्परेचर ड्रॉप करता है। तो जैसे जैसे आप प्लेन इलाके से ऊंचाई पर बढ़ते जाइएगा, जैसे जैसे आप ऊंचाई पर बढ़िएगा वैसे वैसे क्या होगा, टेम्परेचर ड्रॉप करेगा, एयर प्रेशर ड्रॉप करेगा, और भी तरीके के चेंजेस होंगे। तो उससे ये जो आपको टेम्परेचर ड्रॉप, यहां पर टेम्परेचर ड्रॉप देखने को मिला, वो बिल्कुल उसी तरीके से काम करेगा जो कि आपको देखने को मिला था अर्थ पर, जो कि अभी मैंने समझाया। तो क्या हो रहा है, हाइट बढ़ने के साथ टेम्परेचर ड्रॉप कर रहा है और उसकी वजह से क्या हो रहा है, पूरा वहां का क्लाइमेट ही चेंज हो जा रहा है और इस वजह से वहां पर वेजिटेशन ही चेंज हो जा रहा है। ठीक है, तो यह भी काफी ज्यादा इंपैक्ट करता है। ठीक है, अब यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे सामने यहां पर एक चार्ट दिया गया है जहां पर बताया गया है ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल, टेम्परेट और अल्पाइन के बारे में। अल्पाइन को एक तरीके से टुंड्रा वेजिटेशन भी कहा जाता है। तो यहां पर देखें तो ट्रॉपिकल का बताया गया कि भैया एवरेज जो सालाना एवरेज टेम्परेचर होता है वो 24 डिग्री होता है या फिर उससे ऊपर होता है। जनवरी के महीने में जब यहां पर बहुत गर्मी होती है, गर्मी के सीजन में जो एवरेज टेम्परेचर होता है वो 18 डिग्री होता है और यहां पर कोई भी फ्रोस्ट नहीं होता है। फ्रोस्ट मतलब कि भाई बर्फबारी या फिर बर्फ जमना, ये चीज नहीं होता है, बिल्कुल भी नहीं होता है। ठीक है, इसके अलावा सब ट्रॉपिकल आपको वेजिटेशन जोन में क्या मतलब है, मतलब 17 डिग्री से 24 डिग्री के बीच साल का एवरेज टेम्परेचर होता है। जनवरी यानी ठंडी के दिन में कितना होता है, 10 डिग्री से 18 डिग्री, और रेयरली फ्रॉस्ट देखने को मिलता है, मतलब कभी कभार 2-4 साल 10 साल में हो गया तो हो गया। टेम्परेट जोन में क्या होता है, 60 डिग्री से 17 डिग्री होता है एवरेज, साल भर का एवरेज टेम्परेचर। वहीं जनवरी का एवरेज टेम्परेचर कितना होता है, माइनस वन डिग्री से माइनस टेन डिग्री। ठीक है, मतलब सर्दी के दिन में माइनस वन से माइनस टेन होता है, फ्रोस्ट होता है, कुछ बर्फबारी भी होती है। ठीक है, अल्पाइन Vegetation कहने का मतलब क्या है, 60 डिग्री से कम टेम्परेचर साल का एवरेज टेम्परेचर रहेगा, मतलब कि गर्मी के दिनों में आपको 9-10 डिग्री देखने को मिलेगा, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा। और मीन टेम्परेचर कितना होता है, माइनस वन डिग्री से भी नीचे होता है। और स्नो आपको बिल्कुल देखने को मिलेगा साल ओवर, मतलब कि जो आप ऊपर हिमालय पर ग्लेशियर देखते हैं वो क्या हो गया, अल्पाइन Vegetation हो गया। अंटार्कटिका का नाम सुनते हैं, वहां पर बहुत बर्फ है, तो वो क्या हो गया, एक प्रकार का अल्पाइन Vegetation हो गया। इन चीजों की बात की जा रही है। अब यहां पर एक और चीज है, ये क्या है, फोटो पीरियड। फोटो पीरियड कैसे इंपैक्ट करता है Vegetation को, यानी कि सनलाइट, सिंपल भाषा में कहें तो फोटो पीरियड, इसका मतलब क्या हुआ, मतलब कि भाई सनलाइट कितना देर पड़ रहा है, कितना सनलाइट पड़ रहा है, उसकी बात यहां पर की जा रही है। अब यहां पर कहा जा रहा है the variation in duration of sunlight at different places is due to differences in latitude, altitude, season and duration of the day. Due to longer duration of sunlight, trees grow faster in summer. यहां पर क्या हुआ, यहां पर हुआ, यहां पर कहा जा रहा है कि भैया देखो हमारा जो ग्लोब है, ग्लोब में लैटिट्यूड, एल्टीट्यूड, सीजन, डे का ड्यूरेशन, इन सभी चीजों की वजह से क्या होता है कि जो सनलाइट का जो टाइम है, मतलब कितना देर सूरज उगेगा दिन भर में, ये काफी वेरी करता है, कभी कम होता है कभी ज्यादा होता है। उसके हिसाब से जो प्लांट्स हैं वो ग्रो करते हैं, क्योंकि प्लांट्स को भैया सनलाइट चाहिए अपना खाना बनाने के लिए, क्या करने के लिए, फोटोसिंथेसिस करने के लिए। तो यहां पर क्या होता है, फोटो पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये कैसे इंपैक्ट करता है इसको जरा सा देखते हैं। तो यहां पर अगर हमें देखें तो यहां पर हमारे सामने एक, यहां देखिए यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर देखिए सीजन की बात सबसे पहले कर लेते हैं। सीजन तो भैया आपको पता है कि गर्मी का सीजन आता है, गर्मी के सीजन में धूप ज्यादा होता है, धूप ज्यादा होता है तो फोटोसिंथेसिस ज्यादा होता है, प्लांट ज्यादा ग्रो करते हैं। तो आपको सीजन की तो बात उतनी ज्यादा करनी नहीं है। इसके अलावा और भी कुछ है तो उसको देख लेते हैं। और भी क्या है हमारे सामने, और भी मेरे ख्याल से होना चाहिए यहां पर, एक सेकेंड, हम्म, इसकी भी बात कर लेते हैं। अब यहां पर देखिए, यहां पर क्या हो रहा है, वही चीज कि भाई देखो लैटिट्यूड, एल्टीट्यूड के हिसाब से क्या होता है, टेम्परेचर वगैरह चेंज करता है, सनलाइट आपको चेंज करता है। यहां पर आप इक्वेटर के रीजन में, जैसे जो ट्रॉपिकल रीजन था, यहां पर देखिएगा तो यहां पर क्या होगा, यहां पर आपको एक तरीके से सनलाइट सबसे ज्यादा होता है, इसके बाद यहां पर सनलाइट कम होता है, इसके बाद यहां पर सबसे कम होता है। तो क्यों होता है, क्योंकि सन से जब आप दूरी देखिएगा तो यहां पर इस तरीके से अगर आप देखें सनलाइट सामने से आ रहा है, तो गर्मी के दिनों में जो इंडिया है, इंडिया में जब गर्मी होता है तब यहां पर सनलाइट सबसे ज्यादा पड़ता है इस लाइन पर, और जब सर्दी के दिन आते हैं तो ये हमारा इंडिया इस जगह पर आ जाता है, मतलब ये थोड़ा सा टिल्ट हो जाता है, मेरे पास क्लियर इमेज नहीं है। जैसे एक सेकेंड रुकिए मैं आपको समझा देता हूं ये दिखाकर।
तो जैसा कि इस इमेज में आप देख सकते हैं कि भाई देखो यहाँ पर हमारा जो आ, हमारा इंडिया है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, वो इस तरफ पड़ता है, इस तरफ। तो गर्मी के दिनों में क्या होता है, इस तरीके से सूरज के सामने आ जाता है। लेकिन फिर क्या होता है, पृथ्वी जो है वो सूरज के चारों ओर इस तरीके से घूमते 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 इस पोजीशन में पहुंच जाती है। तो यहां पर क्या हो गया, हमारा इंडिया जो है ना वो यहां पर है, इस तरीके से ऐसे घूम रहा है, तो इस तरीके से यहां पर है। तो यहां पर क्या हो गया, अब तो सूरज से दूरी कम हो गई ना, मतलब ज्यादा हो गई ना, तो इससे क्या हुआ, यहां पर धूप कम होगा, गर्मी कम होगा, तो यहां पर सर्दी होगी। इसी तरीके से ये रीजन अब सामने आ गया, यहां पर आपको सीजन इस तरीके से चेंज होता है, ये ज्यादा डिटेल में यहां पर नहीं पढ़ना है, ठीक है। यहां पर मतलब क्या होता है, मतलब सिंपल है कि भाई फोटो पीरियड है, मतलब कितना देर आपको सूर्य का रोशनी पड़ रहा है, उससे आपका इंपैक्ट पड़ता है किस चीज के ऊपर, आपके वेजिटेशन के ऊपर। जो सबसे ज्यादा धूप लेने वाला रीजन है वो कौन सा है, इक्वेटर के आसपास के इलाका, जो कि टेम्परेट रीजन है। उसके बाद ये इलाका, उसके बाद ये इलाका और पोलर रीजन में सबसे कम होता है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं, ठीक है। यहां पर अगर आप बात करें तो आगे हमारे सामने है प्रेसिपिटेशन। प्रेसिपिटेशन क्या होता है, in India almost the entire rainfall is brought in by the advancing southwest monsoon June to September। यानी इंडिया में जो प्रेसिपिटेशन बारिश होता है वो कैसे आता है, मानसून किससे आता है, मानसून कौन सा मानसून, साउथ वेस्ट मानसून, जो कि जून से सितंबर हमारे देश में आता है। अब इसको भी थोड़ा सा देखते हैं, ये आपका साउथ वेस्ट मानसून का एक इमेज है। अब यहां पर मानसून में क्या होता है, मानसून में यह होता है कि देखिए यहां इस तरफ से, अब ज्यादा डिटेल में मैं नहीं बता रहा हूं, मैं शॉर्ट में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जो हवाएं हैं वो ये जो आपका इंडियन ओशियन है ना, यहां पर इस रीजन से चलती हैं। अब यहां से निकलती हैं तो अपने साथ जब ये चलती हैं तो अपने साथ क्या ले लेती हैं, वाटर वेपर्स को ले लेती हैं। और इस तरीके से आगे बढ़ते बढ़ते आगे बढ़ते बढ़ते क्या होता है, ये आपको यहां पर इंडिया में आते जाती हैं और अलग-अलग रीजन में बारिश करवाते जाती हैं। समझ गए? तो इस तरीके से मानसून से क्या होता है, हमारे देश में बारिश होता है। हमारा जो ये रीजन है, जो इंडियन ओशियन है, वहां से मानसून हवाएं जो हैं वो अपने साथ वाटर वेपर्स लाकर इस पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में बारिश करवाती हैं और हमारा प्रेसिपिटेशन जो है वो हमें देखने को मिलता है। यानी कि ये आपको यहां पर यह भी दिखाया गया है कि किस रीजन में कब बारिश होती है, कब मानसून आता है। जैसे यहां पर यहां तक पहुंचता है 20 मई को, यहां पर 25 मई एवरेज बताया जा रहा है, या फिर 1 जून को इस रीजन में ऐसे पहुंचता है, इसके बाद 5 जून को, इसके बाद 10 जून को, फिर 15 जून को, इसके बाद 1 जुलाई और 15 जुलाई। इस तरीके से मानसून हर दिन आगे बढ़ते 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 इस रीजन में, पूरे रीजन में क्या होता है, बारिश करवाता है। ठीक है, ये तो हमें पता चल गया। और इसके साथ ही ये हवाएं जब वापस लौटने लगती हैं, यानी जब बारिश हो गया वापस पीछे की ओर जब हवाएं जाने लगती हैं, जिनको कि हम क्या कहते हैं, रिट्रीटिंग नॉर्थ ईस्ट मानसून कहते हैं, तो ये हवाएं फिर से बारिश करवाती हैं। ठीक है, अब इसके साथ ही यहां पर इससे बताया गया कि इससे फर्क क्या पड़ता है। इससे फर्क ये पड़ता है कि वो इलाके जहां पर हेवी रेनफॉल देखने को मिलता है वहां पर हमें डेंस Vegetation देखने को मिलता है रेस रेनफॉल वा-, रेनफॉल वाले इलाके के कंपैरिजन में। जहां पर बारिश ज्यादा होगी वहां पर ज्यादा घने पेड़ उगेंगे, जहां पर कम होगी वहां पर कम घने पेड़ उगेंगे, क्योंकि प्लांट्स को सर्वाइव करने के लिए वाटर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, अब यहां पर आगे बढ़ गए, अब फॉरेस्ट के बारे में थोड़ा सा बात किया गया है कि फॉरेस्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, तो यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, have you ever thought as to why forest are important for human beings. Human beings के लिए फॉरेस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है, कि क्या ये आपने कभी सोचा है? तो देखिए फॉरेस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है, चार पांच पॉइंट यहां पर बताए गए हैं। ये इंपॉर्टेंट वीवीआई क्वेश्चन है, ये आपको आ सकता है, इसको ध्यान रखिएगा। Forests are renewable resource and play a major role in enhancing the quality of environment. पहला पॉइंट, ठीक है। They modify local climate, control soil erosion, regulate stream flow, support a variety of industries, provide livelihood for many communities, offer panoramic or scenic view for recreation. They control wind force and temperature and cause rains. तो यहां से आप तीन चार पॉइंट बनाकर आसानी से लिख सकते हैं। अब ये सब हैं क्या, तो थोड़ा सा शॉर्ट में मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूं, वैसे ज्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है क्योंकि मुझे लगता है कि ये उतना कोई खास पॉइंट है नहीं। कि देखिए जो, अ, आपके पेड़ होते हैं वो सॉइल इरोजन को कंट्रोल करते हैं भाई, उनकी जो पेड़ की जो जड़ें होती हैं वो सॉइल को पकड़ के रखती हैं। लोकल क्लाइमेट को मॉडिफाई करती हैं, कैसे करती हैं, वाटर वेपर्स को रेगुलेट करके, जो हीट है उसको कंट्रोल करके, क्योंकि सीधे जमीन पर धूप नहीं पड़ेगा, हवाओं को कंट्रोल करके, मतलब पेड़ मौजूद रहते हैं तो हवाएं भी एक तरीके से स्लो चलती हैं। इसके साथ ही स्ट्रीम फ्लो भी कंट्रोल करती हैं। इंडस्ट्रीज को सपोर्ट कैसे करती है भाई, इंडस्ट्री में हमें पेड़ से बहुत सारी चीजें मिलती हैं। बहुत सारे कम्युनिटीज जंगलों में रहते हैं, जंगलों से अपनी जीविका पूरी करते हैं और इसके साथ ही सीन भी बहुत अच्छा प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, टेम्परेचर भी कंट्रोल करते हैं, बारिश भी करवाते हैं। ये सारे शॉर्ट में पॉइंट हैं, इन सभी को डिटेल में नहीं जानना है आपको। यहां से एक क्वेश्चन पूछेगा वाई फॉरेस्ट आर इंपॉर्टेंट, तो वहां पर आप ये पॉइंट बनाकर लिख सकते हैं। ठीक है, अब यहां पर आगे बात करें तो आगे यहां पर क्या कहा गया है, दे प्रोवाइड ह्यूमस, ओ आगे भी पॉइंट है, ये भी ऐड कर लीजिएगा। They provide humus to the soil and shelter to the wildlife. Wildlife बोले तो जो जंगली जीव हैं उनकी बात हो रही है। India's natural vegetation has undergone many changes due to several factors.
Such as the growing demand for cultivated land, development of industries and mining, urbanization and overgrazing pasture. यहां से क्वेश्चन पूछे अगर why India's natural vegetation has undergone many changes, और इसके साथ में पूछेगा कि क्या ये अभी तक नेचुरल है, इज इट नेचुरल नाउ, तो नो, अभी तक नेचुरल नहीं है, क्योंकि सब, आप सभी इलाके को देख लें इंडिया में, कुछ ही इलाके हैं जहां पर ह्यूमन का इंटरवेंशन नहीं हुआ है, बाकी सभी इलाकों में हमें बदलाव देखने को मिलता है। तो यहां से अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि क्यों, कै, कैसे हमारा natural vegetation में चेंजेस आए हैं, तो यहां से आप पॉइंट्स बनाकर लिख सकते हैं, क्योंकि हमारा कल्टीवेटेड लैंड के डिमांड की वजह से एग्रीकल्चर आया, इंडस्ट्रीज हो गए तो क्या हो गया, फॉरेस्ट पर उसका इंपैक्ट पड़ा, माइनिंग की वजह से पड़ा, ओवरग्रेजिंग की वजह से पड़ा, किसी न किसी तरीके से हमने क्या किया है, इंटरवेंशन किया है। और यही यहां पर एक और पॉइंट है कि vegetation cover of India in large parts in no more natural in real sense. यह भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि क्या आज का हमारा इंडिया का natural vegetation है या फिर vegetation कवर अननेचुरल हो चुका है। तो भैया अब नेचुरल नहीं है क्योंकि बहुत ज्यादा बदलाव हो चुका है। कुछ इलाके को छोड़ दें, कौन-कौन से इलाके, हिमालय के इलाके, सेंट्रल इंडिया के जो हिली रीजन है या फिर जो मरुस्थल हैं वहां को छोड़ दें तो हमारा vegetation नेचुरल अब नहीं है। और जो vegetation है वो ज्यादातर एरिया में किसी ना किसी तरीके से कभी ना कभी मॉडिफाई किया गया है और ह्यूमंस ने उसको इंटरवेंशन वहां पर किया है, ठीक है। यहां पर आगे कहा जा रहा है according to Indian state of forest affair, forest report 2011, forest cover of India is 21.05%, 21% forest cover है, ठीक है। तो यहां पर आपको ये जो चार्ट है, ये चार्ट देख लीजिए। इस चार्ट में क्या बताया गया है कि भाई कौन सा आपका, अ, राज्य है जहां पर कितने परसेंट इलाके में पेड़ हैं। तो यहां पर सबसे ज्यादा आपको कौन सा राज्य दिख रहा है, मिजोरम दिख रहा है, मिजोरम। अब सबसे कम की बात करें तो सबसे कम कौन सा, ये थोड़ा सा खोजना मुश्किल है। यहां पर सबसे कम में मुझे दो राज्य दिख रहे हैं, एक तो यहां पर एक देखिए पंजाब दिख रहा है और दूसरा यहां पर हमें हरियाणा दिख रहा है। दिल्ली में वैसे हरियाणा से भी ज्यादा आपको परसेंटेज इलाके पेड़ के दिल्ली में है, ठीक है। तो इनमें से आप देख सकते हैं कि कौन सा आपका सही है, ठीक है। अब यहां पर हमारे सामने आ जाता है नेक्स्ट टॉपिक, और वो क्या है, वो है types of vegetation. Types of vegetation कहने का मतलब क्या है, यहां पर सिंपली हमें डिफरेंट टाइप ऑफ फॉरेस्ट पढ़ना है, यानी अलग-अलग प्रकार के जंगलों के बारे में यहां पर पढ़ना है। तो उसको जरा सा हम देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं। तो यहां पर जो हमारे फॉरेस्ट हैं उनके लिस्ट एक बार नाम हम देख लेते हैं। तो यहां पर सबसे पहले है हमारे सामने फॉरेस्ट, वो है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। ये एक प्रकार का फॉरेस्ट होता है जिसके बारे में तुरंत अभी हम पढ़ने वाले हैं। इसके बाद अगला है ट्रॉपिकल डिसिड्यूअस फॉरेस्ट। इसके अलावा tropical thorn forest and scrubs, mountain forest, mangrove forest. इन सभी के बारे में हम बारी-बारी से डिटेल में जानने वाले हैं, जिससे आपके क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, इनके बारे में जानना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं।
तो सबसे पहले हमारे सामने आ जाता है कौन सा फॉरेस्ट, यह है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। आप जब इसको देखते हैं तो इसका नाम ही क्या है, एवरग्रीन। एवरग्रीन कहने का मतलब क्या है, या ये सालों भर क्या होगा, ग्रीन रहेगा, इसके पत्ते नहीं झड़ेंगे, इसके पत्ते जो होंगे सालों भर ग्रीन रहेंगे, काफी हरियाली होगी, ऐसा ये फॉरेस्ट होता है। तो ये जो फॉरेस्ट होते हैं ये आपको ऐसे फॉरेस्ट होते हैं जिनको कि काफी हेवी रेनफॉल की जरूरत होती है। मतलब जिस इलाके में ज्यादा से ज्यादा बारिश होगी, बहुत ज्यादा बारिश होगी, वहां पर ये फॉरेस्ट आपको इस प्रकार के फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे। और ज्यादा बारिश इंडिया में देखने को कहां मिलती है, वो हमें मिलती है वेस्टर्न घाट के ऊपर या फिर लक्षद्वीप रीजन में, लक्षद्वीप आइलैंड जो है, इसके बाद अंडमान और निकोबार आइलैंड में, असम के अपर पार्ट्स में और तमिलनाडु कोस्ट के ऊपर। ये सारे ऐसे रीजन हैं जहां पर बारिश बहुत ज्यादा होती है, यहां पर वाटर भी बहुत ज्यादा अवेलेबल है, यहां का क्लाइमेट ऐसा है कि यहां पर ये जो एवरग्रीन फॉरेस्ट है ना, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, ये हमें देखने को मिलता है। अब यहां पर बात करें तो कुछ पॉइंट्स हम देख लेते हैं, फिर इसको थोड़ा सा इमेज के जरिए हम समझेंगे। यहां पर सबसे पहली बात यह है कि ये जो जंगल है यानी ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट जो है, ये हमें देखने को मिलता है जहां पर 200 सेंटीमीटर से ज्यादा बारिश होती है और शॉर्ट ड्राई सीजन होता है। मतलब कि सूखे के दिन, गर्मी का दिन, जो सूखा वाला सीजन होता है ना, वो बहुत कम समय के लिए होता है। और यहां इस जंगल में जो पेड़ होते हैं इसके हाइट अप टू 60 मीटर्स तक चले जाते हैं, यानी इस जंगल के पेड़ 60 मीटर जितने ऊंचे भी हो सकते हैं। और इसके साथ ही ये जो रीजन है जहां पर ये जहां पर ये पेड़ उगता है, ये रीजन आपका काफी वार्म होता है, काफी वेट होता है, यानी वाटर काफी सफिशिएंट मात्रा में मौजूद होती है। तो इस वजह से यहाँ पर काफी डिफरेंट टाइप ऑफ Vegetation हमें देखने को मिलते हैं। मतलब बड़े-बड़े ट्रीज भी, इसके साथ ही श्रब्स भी, या फिर क्रीपर्स भी, यानी मल्टी लेयर्ड स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पर इस जंगल में कोई एक डिफिनिट टाइम नहीं होता है जबकि यहाँ पर पत्ते अपने गिराएं ये जंगल, और इसलिए ये जो फॉरेस्ट है ये साल भर हमें ग्रीन देखने को मिलता है। तो यहां पर ये जो टॉपिक है, यहां से क्वेश्चन आएगा क्या, तो यहां पर आपको ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट के बारे में थोड़ा सा बताना होगा, या फिर आपको इसके फीचर्स, फीचर्स आपको बताने होंगे। तो फीचर्स यहां पर जैसे मैंने बताया कि 200 सेंटीमीटर से ज्यादा बारिश होती है, पेड़ों की हाइट 60 60 मीटर तक जाती है, ये सालों भर ग्रीन रहते हैं, इस तरीके के फीचर्स आप बनाकर लिख सकते हैं। अब यहां पर इसको थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करते हैं कि यहां पर बात क्या किया गया है। तो यहां पर अगर हम देखें तो यहां पर ये जो आप जंगल देख रहे हैं, इस जंगल को आप देखिए, इस जंगल में यहां पर देख रहे हैं कि ये लोग कितने छोटे-छोटे हैं, उनके कंपैरिजन में ये पेड़ कितने बड़े-बड़े हैं। तो ये आपका एक प्रकार का है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। और यहां पर ये जो पूरा आप इलाका देख रहे हैं, कि, कितना ग्रीनरी है, कितना ग्रीन है, कितनी हरियाली है यहां पर। क्यों है? क्योंकि यहां पर वाटर सफिशिएंट मात्रा में मौजूद है, सनलाइट सफिशिएंट मात्रा में मौजूद है जितनी जरूरत है, सभी तरीके के प्लांट्स यहां पर आसानी से ग्रो करते हैं।
इसके बाद अगर आप आगे देखें तो आगे हमारे सामने क्या है, आगे हमारे सामने ये भी एक प्रकार का हमारा क्या हो गया, ये भी एक प्रकार का ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है। अब यहां पर इसके बाद अगर हम देखें तो यहां पर ये हमारा ट्रॉपिकल एवर, एवरग्रीन फॉरेस्ट का एक हमारा लेयर वाइज स्ट्रक्चर है। मतलब हमने क्या कहा कि भाई मैक्सिमम जो हाइट है इस फॉरेस्ट में वो पेड़ों की जाती है 60 मीटर तक, यानी 60 मीटर, मतलब करीब 180 फीट, 180 फीट तक पेड़ों की हाइट चली जाती है। अब ऐसा नहीं है कि सभी पेड़ 180 फीट के होंगे या फिर 60 मीटर के होंगे, कुछ पेड़ हैं जो कि इस हाइट तक जाते हैं, कुछ पेड़ हैं जो कि छोटे लेयर तक जाते हैं, जो कि एक पूरा घना स्ट्रक्चर बनाते हैं, जिसकी वजह से नीचे आपको इस रीजन में उतना सनलाइट नहीं पहुंचने पाता है, ठीक है। इसके बाद आपका अंडर स्टोरी लेयर, ये आपको ये यहां पर नहीं पढ़ना है, ये आपके काम का नहीं है, बस आपको स्ट्रक्चर समझना है। यहां पर ये लेयर हो गया जहां पर छोटे साइज के पेड़ उगते हैं। उसके बाद नीचे छोटे-छोटे झाड़ियां जैसी स्ट्रक्चर बनती हैं जो कि नीचे लेयर पर, नीचे लेवल पर होती हैं। मतलब ये जो आप झाड़ियां नीचे देख रहे हैं, ये सारे झाड़ियों की यहां पर बात की जा रही है। कुछ पेड़ होंगे जो कि 10 मीटर के होंगे, कुछ 20 मीटर के होंगे, कुछ 60 मीटर के होंगे। तो ऐसा ये पूरा स्ट्रक्चर बनता है। अब यहां पर इस जंगल को उगने के लिए क्या कंडीशन चाहिए, तो सबसे पहले तो बारिश 200 सेंटीमीटर से ज्यादा होनी चाहिए। इसके अलावा सनलाइट अच्छी मात्रा में मिलना चाहिए। इंडिया के किस रीजन में ये उगता है, तो इंडिया के रीजन, तो इंडिया का रीजन, एक मिनट मेरे पास दूसरा मैप नहीं है इसलिए मैं यहीं इसी मैप में आपको क्लियर बता देना हूं। तो यहां पर देखिए, यहां पर ये इंडिया का जो रीजन है, जो आपका वेस्टर्न घाट है, ये आपका जो रीजन हो गया ना इंडिया का, ये आपका हो गया वेस्टर्न घाट। इसके साथ ही तमिलनाडु कोस्ट इस रीजन में ये यहां पर उगता है। इसके अलावा असम में यहां पर जाएंगे तो इस रीजन में हमें देखने को मिलता है ये फॉरेस्ट। तो इसके अलावा और कोई रीजन था, जरा सा चेक कर लेते हैं। इसके अलावा और कोई रीजन था, मेरे ख्याल से तो नहीं था। अंडमान निकोबार और साथ में लक्षद्वीप। तो यहां पर हमारा लक्षद्वीप आइलैंड्स का ग्रुप आ गया जो कि यहां पर है, और अंडमान निकोबार आइलैंड्स का ग्रुप यहां पर है। तो इन रीजन्स में ये जो हमारा प्लांट है या फिर ये जो हमारा फॉरेस्ट है ये उगता है। ये मैप में भी आपने देख लिया कि कहां कहां है, ठीक है। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारा ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट हो गया। इसमें यहाँ पर एनसीईआरटी बुक में भी आपका दिखाया गया कि देखिए जो टॉप लेयर है, इमरजेंट लेयर, ओ सॉरी पढ़ना था इसको, यहाँ पर लिखा हुआ है इसलिए मैं बता देता हूँ। मैक्सिमम हाइट 60 मीटर, इसके बाद कैनोपी लेयर हो गया, दूसरे लेयर के जो पेड़ हो गए ये 40 मीटर्स हो गए, इसके बाद 20 मीटर्स आ गया। यहाँ पर नए नए जो ट्रीज अभी उग रहे हैं, बढ़ रहे हैं, ये आपको हो गए। उसके बाद श्रब लेयर यानी झाड़ियों का लेयर हो गया, ये भी डेढ़ मीटर यानी कि करीब चार पांच फीट के हाइट तक होते हैं। तो इस तरीके से ये जो जंगल बनते हैं ना, ये बहुत ही घने होते हैं, बहुत ही ग्रीन होता है। आपको सूखा हुआ इलाका या फिर झाड़ियों जैसा इलाका नहीं मिलेगा, बहुत ही घना ये होता है, ठीक है। ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट हो गया ये।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस मैप में आपको दिखाया गया कि भाई ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट कहाँ पर है, जैसा कि मैंने आपको दिखाया था मैप में बिल्कुल वैसा ही। यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये हमारा वेस्टर्न घाट हो गया, यहाँ पर हमारा तमिलनाडु कोस्ट में देख सकते हैं। इसके अलावा हमारा जो बांग्लादेश है पूरा वो रीजन हो गया, बांग्लादेश तो हमारे देश में है नहीं इसलिए उसकी बात नहीं हो रही है। हमारा पश्चिम बंगाल में ये आ गया, साथ में असम आ गया, नॉर्थ ईस्ट के और भी बहुत सारे राज्य आ गए जहां पर इस तरीके के फॉरेस्ट क्या हैं, फैले हुए हैं, ठीक है। और भी दूसरे फॉरेस्ट हैं तो आपको अगर समझना हो, देखना हो तो आप इस मैप में देख सकते हैं, ठीक है। यहां पर और भी कुछ बातें हैं। यहां पर जैसे बताया जा रहा है कि भाई कौन सा पेड़ यहां पर पाया जाता है, तो यहां पर कहा जा रहा है कि some of the commercially important trees, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। कैसे इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है कि भाई जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है उसमें कौन सा पेड़ इसमें से उगता है, तो यहाँ पर ebony, mahogany, rosewood, rubber, cinchona ये हो गया। इसके अलावा जो एनिमल्स यहाँ पर पाए जाते हैं वो हैं एलिफेंट, मंकी, लेमूर, डियर, ये सारे हैं। इसके अलावा वन ऑन हॉर्न्स राइनोसोरस जो है ये आपको असम और वेस्ट बंगाल के जंगलों में पाया जाता है। इसके अलावा बहुत तरीके के birds, bat, sloth, scorpion, snail, बहुत सारी चीजें इन जंगलों में पाई जाती हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखिएगा। इसके बाद अगला है tropical deciduous forest. Tropical deciduous forest यहां पर है। These are the most wide spread forest in India. तो ये क्वेश्चन अगर पूछे कि भाई इंडिया में सबसे ज्यादा कौन सा फॉरेस्ट पाया जाता है, तो वो है ट्रॉपिकल डिसिडुअस फॉरेस्ट, ठीक है। अब यहां पर ये जो फॉरेस्ट है इनको हम मानसून फॉरेस्ट भी कहते हैं और ये इंडिया में बहुत बड़े इलाके पर फैले फैले हुए हैं, क्योंकि हमारा पूरा जो क्लाइमेट है वो मानसून क्लाइमेट है, क्योंकि यहाँ पर बारिश जो होती है वो मानसून वाली बारिश ही होती है और उसी की वजह से प्रेसिपिटेशन हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पर जो रेनफॉल होता है, एवरेज रेनफॉल जिस जो इस फॉरेस्ट को चाहिए रेनफॉल, वो है 200 सेंटीमीटर से 70 सेंटीमीटर, मतलब मिनिमम 70 मैक्सिमम 200 उसके बीच में। अब यहां पर इस फॉरेस्ट में जो ट्रीज होते हैं ये अपने पत्ते 6 से 8 हफ्तों के लिए ड्राई समर में गिरा देते हैं, मतलब कि गर्मी के दिनों में 2 महीने के लिए लगभग इनके इन पेड़ों के पत्ते गिर जाते हैं। और यहां पर अगर हम बात करें तो इस फॉरेस्ट को भी दो पार्ट्स में हम डिवाइड कर सकते हैं। कौन से फॉरेस्ट को? ट्रॉपिकल डिसिडुअस फॉरेस्ट को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। और ये फॉरेस्ट कौन-कौन से हो गए? मॉइस्ट डिसिडुअस और ड्राई डिसिडुअस। अब ये किस आधार पर डिवीजन होता है? वाटर अवेलेबिलिटी के आधार पर। पानी ज्यादा है तो भाई क्या हो गया? मॉइस्ट हो गया, पानी कम है ड्राई हो गया। तो यहां पर जैसे बात करें जो हमारा मॉइस्ट डिसिडुअस है वो इंडिया के उन रीजन में पाया जाता है जहां पर बारिश 200 से 100 सेंटीमीटर के बीच में होती है। और ये जो फॉरेस्ट है ये मेनली आपको इंडिया के ईस्टर्न इलाके में देखने को मिलते हैं, जैसे कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हो गए, या फिर हिमालय के जो निचले इलाके हैं वहां पर, या फिर झारखंड में, वेस्ट उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ में, या फिर वेस्टर्न घाट के ईस्टर्न स्लोप पर। ईस्टर्न स्लोप कहने का मतलब क्या है कि भाई देखो वेस्टर्न घाट है, जो वेस्टर्न घाट है वो एक माउंटेन रेंज है, यानी कि पहाड़ों की एक श्रृंखला है। तो उसका जो सदर्न साइड है, यानी कि जो इस तरफ से ये इलाका ग्रीन बेल्ट हुआ, इस पर क्या होगा, बारिश अच्छा होगा तो यहाँ पर ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट उग जाएगा। लेकिन पहाड़ के दूसरी साइड क्या होता है कि वहां पर पानी कम बरसता है, पानी कम बरसता है तो क्या होता है, वहां पर ट्रॉपिकल डिसिडुअस फॉरेस्ट उगता है। ठीक है, तो ट्रॉपिकल डिसिडुअस फॉरेस्ट इंडिया में कहाँ उगता है इसको आप यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं। जैसे ये इंडिया का मैप है, तो यहां पर आप देख क्या रहे हैं कि इंडिया का जो ज्यादातर इलाका है वहां पर क्या है, ट्रॉपिकल डिसिडुअस फॉरेस्ट है। ठीक है, तो यहां पर अगर हम आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या कहा जा रहा है, यहां पर कहा जा रहा है कि भाई देखिए ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट इंडिया में मोस्ट वाइड स्प्रेड फॉरेस्ट है। कैसा फॉरेस्ट है? मोस्ट वाइड स्प्रेड फॉरेस्ट। और इसको हम मॉनसून फॉरेस्ट भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इंडिया का पूरा जो आपका क्लाइमेट है वो मॉनसून क्लाइमेट है, मॉनसून के ऊपर डिपेंड करता है। और इसको जितना पानी चाहिए वो कौन प्रोवाइड करता है? मॉनसून करता है। ठीक है, अब यहां पर बात करें तो ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट जिस इलाके में उगता है वहां पर 200 सेंटीमीटर और 70 सेंटीमीटर के बीच की बारिश होती है, एनुअल बारिश। ठीक है, अब यहां पर इस फॉरेस्ट में जो पेड़ होते हैं ये पतझड़ के सीजन में, यानी जो आपका ड्राई समर होता है उस समय में 6 से 8 हफ्तों के लिए इनके पत्ते झड़ जाते हैं, यानी डेढ़ से 2 महीने तक इन, इन इस जंगल के पेड़ों के पत्ते झड़ जाते हैं। ठीक है, अब यहां पर बात करें जो हमारा ट्रॉपिकल डिसिडुअस फॉरेस्ट है इसको वाटर के अवेलेबिलिटी के आधार पर हम क्या कर सकते हैं, दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। कौन-कौन से? मॉइस्ट ट्रॉपिकल डिसिडुअस और दूसरा क्या है, ड्राई डेसिडुअस या फिर ड्राई ट्रॉपिकल डेसिडुअस, जिस भी तरीके से आप लिखें। ठीक है, अब यहां पर बात करें तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट के बारे, के बारे में। तो ये जो फॉरेस्ट है इसमें 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर के बीच की बारिश होती है, यानी बारिश अच्छी होती है। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर आपको वैसे इलाके में ये उगता है जहां पर बारिश अच्छी होती है। और यहां पर क्या होता है कि इस इलाके में जो घनत्व है, यानी जो डेंसिटी है, ग्रीनरी है, वो हमें ज्यादा देखने को मिलता है। और किस इलाके में ये जंगल उगता है, मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट, तो ये उगता है आपका नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में। इसके अलावा हिमालय के फुट, फुट हिल्स में, यानी निचले इलाके में, झारखंड में, वेस्ट उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ में, जो वेस्टर्न घाट है उसके ईस्टर्न स्लोप में, इस इलाके में ये उगता है। अब यहाँ पर पेड़ कौन-कौन से उगते हैं, तो यहाँ पर टीक उगता है जो कि सबसे डोमिनेंट स्पीसीज है। इसके अलावा बैम्बू, साल, शीशम, सैंडलवुड, खैर, कुसुम, अर्जुन, मलबेरी, ये सारे आपके कॉमर्शियल इंपॉर्टेंट स्पीसीज हैं जो कि यहाँ पर उगते हैं। अब यहाँ पर इमेज तो आपको ट्रॉपिकल डिसिडुअस फॉरेस्ट का दिखाया गया है, लेकिन इसमें कुछ समझ में नहीं आएगा। समझ में आने के लिए हम क्या करते हैं, हम इस थोड़ा सा दूसरे इमेज को देखते हैं।
अब यहाँ पर ट्रॉपिकल डिसिड्यूअस फॉरेस्ट जो है, यानी जो ट्रॉपिकल आपका फॉरेस्ट है, ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिड्यूअस, उसको यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये वाला इमेज क्या है, मॉइस्ट डेसिड्यूअस फॉरेस्ट का है। अब यहाँ पर दूसरा टाइप का जो डिसिड्यूअस फॉरेस्ट होता है ये होता है ड्राई डेसिड्यूअस, जहाँ पर बारिश कम होती है। कितनी होती है? 70 से 100 सेंटीमीटर एनुअल रेनफॉल होता है, वहाँ पर ड्राई से डेसिड्यूअस फॉरेस्ट उगता है, जो कि आपको ऐसा दिखेगा। इन दोनों में अंतर आपको दिख रहा है, क्या अंतर दिख रहा है भाई? मॉइस्ट में डेंसिटी ज्यादा है, ग्रीनरी ज्यादा है, लेकिन आपका ड्राई में क्या है, ग्रीनरी कम है। ये अंतर आपको दोनों में देखने को मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर हमारे सामने क्या है, यहाँ पर हमारे सामने अगला आ जाता है वही क्या, dry deciduous forest. Dry deciduous forest को अब हम देख लेते हैं। जो ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट होता है वे, वो उस इलाके में उगता है जहाँ पर 70 और 100 सेंटीमीटर के बीच में बारिश होती है। अब यहाँ पर ये जो फॉरेस्ट होते हैं ये आपको पेनिनसुलर प्लेटू के बारिश वाले इलाके में, बिहार में, उत्तर प्रदेश में उगता है। और यहाँ पर ये जो आपका जंगल है या फिर ये जो फॉरेस्ट का टाइप है, यहाँ पर आपको टीक, साल, पीपल, नीम ग्रो करता है और भी बहुत सारे स्पीसीज ग्रो करते हैं। लेकिन ये जो ड्राई डेसिडुअस वाला रीजन है ना, इसके बहुत बड़े इलाके के जंगल को साफ कर दिया गया। क्यों साफ किया गया है? ताकि वहाँ पर कल्टीवेशन किया जा सके और ग्रेजिंग किया जा सके कुछ हिस्सों पर। और इन इलाकों में, यानी इन फॉरेस्ट वाले इलाकों में क्या होता है कि जो जानवर पाए जाते हैं, कौन-कौन से पाए जाते हैं? Lion, tiger, P, pig, deer, elephant, ये सारे। इसके अलावा बर्ड्स, लिजार्ड, स्नेक, टॉर्टोइजेस की भी बहुत सारे वेराइटीज पाए जाते हैं। तो मेरे ख्याल से ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट अब क्लियर हो गए। दो प्रकार के होते हैं, मॉइस्ट और ड्राई, दोनों में अंतर क्या है, दोनों का लुक क्या है, ये सारा क्लियर हो गया। इसके बाद अगला आ जाता है thorn forest, thorn forest and scrubs. तो सिंपली कहें तो वैसे पेड़ पौधे जिनकी झा, झा, वैसे इलाके, वैसा आपका, अ, Vegetation जहां पर झाड़ियां उगती हैं, वैसे पेड़ उगते हैं जिनके जो पत्ते कांटेदार होते हैं, कांटे बहुत सारे होते हैं, पत्ते डिफरेंट स्ट्रक्चर के होते हैं। तो ये जो आपका जंगल उगता है, ये जो Vegetation होता है, ये आपका वैसे इलाके में उगता है जहाँ पर 70 सेंटीमीटर से कम रेनफॉल आपको देखने को मिलता है। और जो natural vegetation है यहाँ का, उसमें आपको क्या मिलेगा, थॉर्नी ट्रीज मिलेंगे और बुशेस मिलेंगे। मतलब यहाँ पर जो भी हम बात कर रहे हैं ना, वो natural vegetation की बात हो रही है। अब जबरदस्ती आप कहीं से कोई एवरग्रीन वाला लाकर यहाँ पर थॉर्न फॉरेस्ट में लगा दें, उसको जो भी जरूरत है, रिक्वायरमेंट है, वो फुलफिल करे, तो वो थोड़ा ही ना आपका हो जाएगा क्या, एवरग्रीन। समझ गए, हम नेचुरल की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि इस प्रकार का जो Vegetation है ये आपको इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में पाया जाता है, यानी कि गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, इस इलाके में। इसके अलावा जो प्लांट स्पीसीज यहाँ पर पाए जाते हैं वो एकेसिस या फिर पाम या फिर फोबिस, कैक्टाई, ये सारे हैं। और यहाँ पर जो ट्रीज होते हैं ये स्कैटर्ड होते हैं, मतलब ये काफ़ी एक दूसरे से दूर होते हैं और इनके जो रूट्स होते हैं वो काफ़ी पेनिट्रेटेड होते हैं डीप सॉइल में ताकि ये मॉइस्चर प्राप्त कर सकें। और इनके जो स्टेम्स होते हैं ऐसे बने हुए होते हैं ताकि ये कम से कम वाटर लूज करें। और वहीं जो पत्ते होते हैं वो मोटे होते हैं, स्मॉल होते हैं ताकि कम से कम इवापोरेशन हो। और ये जो फॉरेस्ट हैं ये थॉर्न फॉरेस्ट बनाते हैं या फिर श्रब्स बनाते हैं एरिड एरियाज में, यानी सूखे इलाके में। अब यहाँ पर बात करें तो ये जो आप इमेज देख रहे हैं, इस इमेज से ये चीज आपको क्लियर हो जाएगी कि भाई देखो यहाँ पर क्या है, ये झाड़ियां उगी हुई हैं, पेड़ उगे हुए हैं जिसके पत्ते कांटेदार होते हैं, मोटे होते हैं, छोटे होते हैं ताकि कम से कम इवापोरेशन हो। पेड़ उगते एक दूसरे से काफी दूर दूर पर है, काफी नजदीक नहीं है, जैसा कि हमने एवरग्रीन या फिर डेसिडुअस में देखा था। और साथ में यहाँ पर झाड़ियाँ काफ़ी ज़्यादा होते हैं, घास भी होते हैं, यहाँ पर उतना ज़्यादा घनत्व नहीं होता है पेड़ों का। और इन पेड़ों की जो जड़ें होती हैं वो ज़मीन में काफ़ी नीचे तक होती हैं, समझ गए क्यों? क्योंकि वाटर को प्राप्त किया जा सके। इन जंगलों में जानवर कौन से पाए जाते हैं? ये होते हैं rats, mice, rabbit, fox, wild wolf, tiger, lion, wild ass, horses, camels, ये सारे पाए जाते हैं। यहाँ पर थॉर्न फॉरेस्ट और श्रब्स का एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, जैसा कि इमेज मैंने आपको दिखा दिया। इसके बाद अगला क्या है? अगला हमारे सामने है माउंटेन फॉरेस्ट। माउंटेन फॉरेस्ट को सिंपली आप माउंटेन फॉरेस्ट भी कह सकते हैं, यानी वैसा फॉरेस्ट जो कि आपका माउंटेनियस रीजन में उगता है। जैसे जैसे हम माउंटेनियस रीजन में आगे बढ़ते हैं, यानी जैसे जैसे हम हाइट बढ़ते हैं, वैसे वैसे क्या होता है, टेम्परेचर घटते जाता है। अब यहां पर उसी की वजह से क्या होता है, natural vegetation में भी चेंज आता है। यानी हमने हाइट बढ़ाया, क्या हुआ, टेम्परेचर घटा, और हाइट बढ़ाया, टेम्परेचर घटा, तो उससे क्या होगा, टेम्परेचर घटेगा, साथ में सनलाइट का भी इफेक्ट घटेगा और भी बहुत सारी चीजें होंगी, पूरा क्लाइमेट ही चेंज हो जाएगा। इस वजह से क्या होगा, natural vegetation में भी हमें चेंज देखने को मिलेगा। और जैसे जैसे हम natural vegetation में आगे बढ़ते जाएंगे, यानी जैसे जैसे हम हाइट में आगे बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे natural vegetation में कैसे चेंज होगा, सबसे पहले हमको ट्रॉपिकल मिलेगा, फिर सब ट्रॉपिकल मिलेगा, फिर टेम्परेट मिलेगा, फिर टुंड्रा मिले, अल्पाइन मिलेगा, टुंड्रा मिलेगा। इस तरीके से हमें चेंज पूरा क्लाइमेट में देखने को मिलता है। तो यहां पर सबसे पहले बात की गई है कि अलग-अलग रीजन में किस किस तरीके का आपका क्लाइमेट है, किस किस तरीके का vegetation पाया जाता है। 1000 से 2000 मीटर के बीच में क्या होता है, आपका wet temperate type of forest पाए जाते हैं। अब यहां पर आगे कहा जा रहा है 1500 से 3000 मीटर के बीच में आपको टेम्परेट टेम्परेट फॉरेस्ट पाए जाते हैं, जहां पर कि आपको कॉनिफेरस ट्रीज होते हैं, पाइन, देवदार, सिल्वर फिर, स्प्रूस, सीडर, ये सारे पाए जाते हैं। इसके अलावा 1000 से 2000 के बीच में आपको ओक्स और चेस्टनट पाए जाते हैं, ठीक है, इस तरीके के स्पीसीज पाए जाते हैं। और ये जो फॉरेस्ट होते हैं ये हिमालय के सदर्न स्लोप को कवर करते हैं, मतलब हिमालय जो है, हिमालय पहाड़ है, उसका जो नॉर्दर्न साइड है वो आपका चाइना में पड़ता है, तिब्बत में पड़ता है। जो सदर्न साइड है वो आपका इंडिया तरफ है, इंडिया साइड है। तो वहां पर बात की जा रही है कि जो सदर्न साइड है वहां पर ये फॉरेस्ट आपको कवर करता है। और यहां पर कहा जा रहा है कि जो आपका इंडिया में जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया है या फिर सदर्न इंडिया है, वहाँ पर जो हाई एल्टीट्यूड वाले रीजन है, वहाँ पर भी ऐसा क्लाइमेट देखने को मिलता है जहाँ पर ज़्यादा हाइट है। ठीक है, आगे कहा जा रहा है कि जब हम 3600 मीटर से ज़्यादा हाइट पर जाते हैं, ज़्यादा सी लेवल पर जाते हैं, 3600 मीटर से ऊपर सी लेवल पर, वहाँ पर हमारा जो टेम्परेट फॉरेस्ट है और जो ग्रासलैंड है वो धीरे-धीरे खत्म हो जाता है और वहाँ पर अल्पाइन Vegetation शुरू हो जाता है, अल्पाइन Vegetation आ जाता है। यहाँ पर डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रीज उगने लगते हैं, जैसे कि सिल्वर पर हो गया, जुनिपर्स हो गया, पाइन्स हो गए, बचस हो गए, ये आपके कॉमन ट्रीज आपको देखने को मिलते हैं। और इसके आगे अगर हम बात करें तो जब स्नो लाइन यानी कि जो बिल्कुल बर्फ वाला इलाका है वहाँ पर आगे हमारा क्या बचता है, श्रब्स और स्क्रब्स बचते हैं जो कि अल्पाइन ग्रासलैंड बनाते हैं आगे चलकर। और ये एक तरीके से क्या करते हैं, ग्रेजिंग द्वारा इनको यूज किया जाता है नोमेडिक ट्राइब्स के द्वारा, जैसे कि गुज्जर और बकरवाल के द्वारा। और भी हाइट पर जाने पर हमें मॉसेस और लाइकेंस देखने को मिलते हैं टुंड्रा Vegetation से जो कि आते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हुआ क्या ये थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ पर यह हुआ कि आपका क्लाइमेट कैसा है, इस तरीके से आपका हाइट बढ़ रहा है, यानी कि हाइट कम था फिर बढ़ा फिर बढ़ा फिर बढ़ा, इस तरीके से पूरा आपका ऐसा स्लोप है। अब जब आप इस तरीके के स्लोप में जाते हैं तो क्या होता है, सबसे पहले तो नीचे आपको टेम्परेट वाला मिलेगा क्लाइमेट, टेम्परेट गर्मी ज्यादा है, मॉइस्चर ज्यादा है, आपको इसके साथ ही क्या है, आपको यहाँ पर सब चीज मतलब कंडीशन अच्छा है, तो यहाँ पर टेम्परेट मिलेगा। फिर आप ऊपर जाइएगा तो क्या मिलेगा, सब टेम्परेट मिलेगा। इसके अलावा धीरे धीरे क्या होगा, आपका ठंडी बढ़ती जाएगी, तो ऊपर जैसे जैसे आप जाइएगा वैसे वैसे क्या होगा, फिर अल्पाइन आ जाएगा, फिर उसके बाद सबसे ऊपर क्या आ जाएगा, टुंड्रा आ जाएगा। टुंड्रा में क्या होगा, मॉसेस और लाइकेंस आपको देखने को मिलेंगे। तो एक सेकंड मैं आपको टुंड्रा Vegetation जरा सा दिखा देता हूं। टुंड्रा Vegetation, इसका मैं अगर इमेज आपको दिखाऊं तो यहां पर यह है आपका टुंड्रा Vegetation. यहां पर आपको कोई भी पेड़ पौधे ग्रासेस नहीं दिख रहे हैं, सिर्फ मॉसेज और लाइकेंस आपको यहां पर देखने को मिल रहे हैं। यही आपका क्या हो गया, टुंड्रा Vegetation हो गया। ठीक है, अब यहां पर आगे क्या कहा जा रहा है, आगे इसी तरीके से पूरा ये चलता है। अब आगे बात करें तो यहाँ पर कौन-कौन से एनिमल्स पाए जाते हैं, तो जो एनिमल्स पाए जाते हैं वो हैं आपके Kashmir stag, spotted deer, wild sheep, jack rabbit, Tibetan antelope, yak, snow leopard, squirrel, shaggy horn, wild ibex, bear and rare red panda, sheep and goat with thick hair, ये आपको पाए जाते हैं। इसके बाद आगे हमारे सामने क्या आता है, आगे हमारे सामने आता है mangrove forest. Mangrove forest simply आप जान लें कि भाई वैसा फॉरेस्ट जो कि दलदली इलाके में पाया जाता है। अब जो मैंग्रोव फॉरेस्ट है इनको हम टाइडल फॉरेस्ट के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये आपको जनरली कहाँ देखने को मिलते हैं, इंडिया का जो समुद्र किनारे के किनारे जहाँ पर टाइड आता है उस इलाके में, खासकर जो आपको नदियों के डेल्टा होते हैं ना, वहाँ पर ये पाए जाते हैं। कैसे, क्यों? क्योंकि देखिए जो डेल्टा होता है वो बनता कैसे है? भाई नदी जो है वो बहकर आ रही है, अपने साथ बहुत सारे सिल्ट अवसाद लेकर आती है, वो बहा कर लाती है। जब वो समुद्र में मिलने वाली होती है तो नदी की स्पीड धीमी हो जाती है और वो उस अवसाद को वहीं पर छोड़ देती है। उससे क्या बनता है? डेल्टा बनता है। उससे क्या होता है? उससे होता है कि जो वहां पर ये सिल्ट वगैरह जमा हुए हैं वो बहुत ही फर्टाइल होते हैं, साथ में वाटर भी वहां पर अच्छी मात्रा में अवेलेबल है, सनलाइट भी अच्छी मात्रा में अवेलेबल है, तो वेजिटेशन उगने के लिए वो बहुत ही अच्छा इलाका है, इसलिए वहां पर मैंग्रोव फॉरेस्ट उगते हैं। अब ये मैंग्रोव फॉरेस्ट में खास बात क्या है? मैंग्रोव फॉरेस्ट में खास बात यह है कि ये आपको दलदली इलाके में उगता है, टाइडल वाले, खासकर टाइडल वाले इलाके में, जहां पर पानी जमा होता है, पानी जमा हुआ होता है, वहां पर ये उगता है। और ये मेनली आपको इंडिया में जो नदियां हैं उनके डेल्टा पर बनते हैं। कौन-कौन सी नदियों के? गंगा, महानदी, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी नदियों के डेल्टा पर ये आपको देखने को मिलेंगे। अब यहां पर ये जो प्लांट्स होते हैं, इनके जो रूट्स होते हैं ये आपको सबमर्ज्ड होते हैं वाटर में। जैसे ये प्लांट्स हैं यहां पर, ये मैंग्रोव वेजिटेशन है, ये आपको कहाँ है? वाटर के नीचे सबमर्ज्ड है। देख सकते हैं पानी जमा हुआ है और यहां पर ये आपको सबमर्ज्ड है। तो यहां पर देखें तो ये भी एक प्रकार का क्या है? मैंग्रोव वेजिटेशन है, जिसमें क्या है, प्लांट्स के रूट्स आपको पानी के नीचे सबमर्ज्ड है। तो इस तरीके से आपका मैंग्रोव वेजिटेशन बनता है। अब यहां पर इंडिया में जो आपका गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है, यहां पर आपको सुंदरी ट्रीज पाए जाते हैं जो कि इस इलाके में उगते हैं, जो कि बहुत ही अच्छे टिम्बर प्रोवाइड करते हैं। पाम, कोकोनट, इसके अलावा केवरा अगर भी यहां पर पाए जाते हैं। रॉयल बंगाल टाइगर यहां पर पाया जाता है, कहां पर? वेस्ट बंगाल के जो सुंदरबन डेल्टा है वहां पर। इसके अलावा टर्टल्स, क्रोकोडाइल, घड़ियाल, स्नेक्स भी यहां पर पाए जाते हैं। अब यहां पर जरा सा मैप हम देख लेते हैं कि भाई मैप में हमें यहां पर ये जो मैंग्रोव फॉरेस्ट है कहां देखने को मिलता है। तो मैंग्रोव फॉरेस्ट आप ध्यान दीजिएगा, यहां पर इस जगह पर देखने को मिल रहा है, इसके बाद यहां मिल रहा है, यहां मिल रहा है। मेनली आपको कहां मिल रहा है? जहां पर समुद्र के किनारे, जहां पर दलदली जैसा इलाका है, डेल्टा जो है, नदियों के डेल्टा, वहां पर देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने कुछ मेडिसिनल प्लांट्स के बारे में बताया गया है। तो ये सिंपली शॉर्ट में बताता हूं कि भाई 2000 प्लांट्स हैं जो कि आपको आयुर्वेदा में बताया गया है, जिसमें से 500 हम रेगुलर यूज करते हैं। जो वर्ल्ड कंजर्वेशन यूनियन है उसने तीन सौ बावन मेडिसिनल प्लांट का नाम बताया है, मतलब उसको रेड लिस्ट किया कि उनको ऊपर खतरा है, जिसमें से 5 जो हैं वो बहुत ज़्यादा खतरा है और उनचास तो बिल्कुल खत्म होने वाले हैं, उनको बचाने की ज़रूरत है। कुछ खास नाम यहाँ पर बताए गए हैं जैसे सर्पगंधा, जामुन, अर्जुन, बबूल, नीम, तुलसी, कचनार, ये सारे हैं जो कि बहुत ही खास हैं। इनके बारे में जानना है तो एक एक लाइन में आप जान लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट हमारे सामने क्या है, wildlife आ जाता है। wildlife कहने का मतलब जो जंगली जानवर है उनकी बात यहाँ पर हो रही है। wildlife का मतलब क्या हो गया, हमारे देश का fauna. fauna मतलब क्या हो गया, हमने शुरू में ही बात किया था, किसी खास इलाके में जो प्लांट स्पीसीज मौजूद है, प्लांट की कम्युनिटी है, वो क्या हो कहलाती है, fauna कहलाती है। इंडिया में बात करें तो नब्बे हजार की संख्या में एनिमल स्पीसीज हैं, दो हजार की संख्या में बर्ड के स्पीसीज हैं, और जो कि पूरे वर्ल्ड का थर्टीन परसेंट हैं। इसके अलावा दो हजार पांच सौ छियालीस की संख्या में क्या है, फिश के स्पीसीज हैं जो कि पूरे वर्ल्ड में 12 परसेंट है। और इसके अलावा हमारे जो वर्ल्ड है उसमें से पाँच से आठ परसेंट हमारा हिस्सा है किस चीज़ में, एम्फीबियन, रेप्टाइल और मैमल्स के पॉपुले स्पीसीज की संख्या में। कुछ खास जानवरों के बारे में अब बात की गई है, जैसे एलिफेंट की बात करें तो एलिफेंट आपको मैमल्स में बहुत ही खास जानवर है। ये आपको पाया जाता है असम के वेट फॉरेस्ट में, कर्नाटक में, केरल में पाया जाता है। वन हॉर्न्ड राइनोसोरस जो है ये आपको पाया जाता है कहाँ पर, असम और वेस्ट बंगाल के स्वैम्पी और मार्सी लैंड में। इसके अलावा जो आपका थार डेजर्ट है, रन ऑफ कच्छ है, वहाँ के जो एरिड एरियाज हैं वहाँ पर वाइल्ड एस, कैमल्स पाए जाते हैं। इसके अलावा इंडियन बाइसन, नीलगाय, चौसिंघा, गेजल, ये सारे जो हैं ये आपको पाए जाते हैं कहां पर, आपको इंडिया के अलग-अलग इलाके में। और बहुत प्रकार के मंगी भी इंडिया में पाए जाते हैं। अब इंडिया में बात करें तो इंडिया एकमात्र दुनिया में ऐसा देश है जहां पर टाइगर्स और लायंस दोनों पाए जाते हैं। इंडिया में जो लायंस का नेचुरल हैबिटेट है वो कहां पर है, गिर फॉरेस्ट में। गिर फॉरेस्ट याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा टाइगर्स इंडिया में पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में, सुंदरवन में, इसके अलावा हिमालयन रीजन में, इसके अलावा लिपर्ड्स भी यहाँ पर इंडिया में पाए जाते हैं जो कि आपको खास हैं। अब यहाँ पर एक और पॉइंट ध्यान रखिएगा कि भाई देखो इंडिया में जो लायन पाया जाता है वो किस प्रजाति का है, वो है एशियाटिक लायन, ठीक है। अब यहाँ पर कह, कहा जा रहा है कि जो हिमालयाज है वहां पर बहुत तरीके के आपको एनिमल्स पाए जाते हैं जो कि एक्सट्रीम कोल्ड को सर्वाइव कर सकते हैं। जैसे कि लद्दाख में आपको याक पाया जाता है जो कि एक, एक प्रकार का वाइल्ड ऑक्स है जो कि काफ़ी भारी होता है, काफ़ी उसके ऊपर ऊन होता है, मतलब कि उसके फर बहुत ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा वाइल्ड सीप, टिबेटियन एंटीलोप, भरल, कियांग, ये, ये सारे आपके पाए जाते हैं। इसके अलावा आईबैक्स, बियर, स्नो लिपर्ड या फिर रेयर रेड पांडा भी आपको कुछ इलाके में पाए जाते हैं। अगर हम नदियों में बात करें, लेक्स, कोस्टल एरियाज में बात करें तो वहां पर हमें टर्टल्स, क्रोकोडाइल, घड़ियाल भी पाए जाते हैं। और इसके बाद हमारे सामने क्या है कि भाई जो घड़ियाल है वो एकमात्र ऐसा वेराइटी है जो कि पूरे वर्ल्ड में डिफरेंट है, जो कि इंडिया में पाया जाता है। घड़ियाल आपको क्रोकोडाइल का एक प्रजाति है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, यहाँ पर आपको different type of wildlife sanctuary, bird sanctuary, national park बताए गए हैं, इसको ध्यान रख में रखिएगा, मैप वर्क में हो सकता है, ठीक है। इसके बाद आगे क्या है, इंडिया में बर्ड लाइफ की बात की गई है। बर्ड लाइफ क्या हो गया कि भाई इंडिया में बर्ड लाइफ भी बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। Peacock, pheasant, cock, parakeet, cranes, pigeon, ये सारे हैं आपको इंडिया में पाए जाते हैं। अब आगे कहा जा रहा है कि उसका यानी कि जो WILDLIFE है या फिर नेचुरल आपका वेजिटेशन है उसका यूज क्या है, उस तरीके से बात की गई है। तो यहां पर है कि भाई देखो जो जितने भी हमारे क्रॉप्स हैं वो हमने कहां से लिए हैं, हमारे आसपास के एनवायरनमेंट से लिए हैं, जो कि हमको सूट किया हमने उनमें से उठा लिया। इसके अलावा हमने क्या किया है, बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट का भी यूज किया है, उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट भी किया है कि कौन सा हमारे लिए फायदेमंद हो सकता है, जो कि हम एक तरीके से एनिमल्स का यूज करते हैं दूध के लिए या फिर मीट के लिए, वो भी हमने WILDLIFE से ही लिया है, ठीक है। इसके अलावा ये जो एनिमल्स हैं उनसे मीट वगैरह बहुत सारी ट्रांसपोर्टेशन, एग्स, बहुत सारी चीजें मिलती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आगे कहा जा रहा है कि जो फिश हैं उनसे हमें न्यूट्रिटिव फूड मिलता है। बहुत सारे इंसेक्ट हैं जो कि क्रॉप्स और आपके फ्रूट इन सभी के पॉलिनेशन में मदद करते हैं। बायोलॉजिकल कंट्रोल अगर हम इस तरीके के इंसेक्ट पर लगाने की कोशिश करें तो उससे हमें नुकसान भी हो सकता है। और बहुत सारे जो स्पीसीज हैं, बहुत सारे क्या सभी स्पीसीज हैं जो कि इस natural vegetation में है या फिर wildlife में है, उन सभी का एक रोल है हमारे इकोसिस्टम में। इकोसिस्टम क्या होता है? एक प्रकार का सिस्टम होता है एक खास इलाके में, जैसे जंगल है तो जंगल का इकोसिस्टम है जहां पर वहां पर रहने वाले सभी जीव जंतु एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं अपने सर्वाइवल के लिए। तो इकोसिस्टम में सभी स्पेसीज का इंपॉर्टेंट रोल अदा होता है, इस वजह से सभी स्पेसीज का कंजर्वेशन जरूरी है। यानी कि इसका यह मतलब नहीं हो गया कि आपको लायन से लायन आपको मार सकता है इसलिए आप जंगल के सारे लायन को मार दीजिएगा, ये सही बात नहीं, क्योंकि जंगल का उससे इकोसिस्टम खराब हो जाएगा। जैसे आपको ऑस्ट्रेलिया में आजकल आपने न्यूज़ सुना होगा कि भाई बहुत सारे वहां पर रैट्स बहुत संख्या में बढ़ गए। क्यों बढ़ गए? क्योंकि वहां पर इकोसिस्टम गड़बड़ हो गया। वैसे जानवर जो कि रैट्स को बहुत ज्यादा खाते थे वो उनकी संख्या कमी हो गई तो रैट्स बहुत बढ़ गए। इसी तरीके से कुछ ज्यादा कुछ इलाके हैं जहां पर खरगोश बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं। क्यों? क्योंकि खरगोश को खाने वाले जानवर की संख्या बहुत ज्यादा कम हो चुकी है। अब यहां पर आगे कहा जा रहा है कि जैसा कि पहले बताया गया है कि हमने प्लांट्स और एनिमल्स का बहुत ज्यादा एक्सप्लॉयटेशन किया है, उसकी वजह से जो पूरा इकोसिस्टम है वो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हुआ है और करीब 1300 की संख्या में जो प्लांट स्पेसीज हैं वो इंडेंजर्ड हैं और 20 स्पेसीज तो बिल्कुल खत्म हो चुके हैं। और यहां पर आगे कहा जा रहा है कि कुछ एनिमल स्पेसीज भी हैं जो कि इंडेंजर्ड हैं और उनके ऊपर एक्सटिंक्ट होने का खतरा है और कुछ एक्सटिंक्ट हो भी चुके हैं। अब यहां पर जो मेन कॉज है इनके ऊपर थ्रेट होने का वो है कि जो ग्रीडी हंटर हैं जो कि शिकार करते हैं पैसों के लिए, वो उनके हंटिंग की वजह से खतरा है। साथ में इन एनिमल्स के कॉमर्शियल पर्पस, कॉमर्शियल यूज की से भी खतरा है। इसके अलावा जो पॉल्यूशन होता है हमारा केमिकल और इंडस्ट्रियल वेस्ट से, एसिड डिपॉजिट से या फिर एलियन स्पीसीज के आने की वजह से भी और पेड़ों के कटिंग के वजह से भी हमारा क्या है इनके ऊपर खतरा है। एलियन स्पीसीज आने का कहने का मतलब यह है कि भाई कोई ऐसा प्लांट जो कि बाहर पहले था उस इलाके में नहीं पाया जाता था, वो उस इलाके में आया और उस इलाके में आने से क्या हुआ कि नेचुरल हैबिटेट में हमें क्या हुआ, डिस्टर्बेंस देखने को मिला। अब यहां पर यह चीज समझ गए। अब यहां पर आगे बढ़ें तो यहां पर इन सभी चीजों की क्या वजह से होता है, इसकी वजह से होता है इंबैलेंस। इसके अलावा ह्यूमंस ने क्या किया है, बहुत बड़े इलाके को क्लीन करके पेड़ों को काट करके कल्टीवेशन किया है, वहां पर रहना शुरू कर दिया है, जिससे कि हमारा फॉरेस्ट में क्या हुआ है, एक प्रकार का इंबैलेंस या फिर एक तरीके का छेड़खानी देखने को मिलता है। तो यहां पर अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि भाई ह्यूमंस की वजह से किस तरीके से ह्यूमंस ने इंटरफेयर किया है नेचर में या फिर एनवायरनमेंट में या फिर इकोसिस्टम में या फिर natural vegetation में, तो आप यहाँ से पॉइंट्स उठाकर लिख सकते हैं। आगे यहाँ पर बताया गया है कि भाई flora और fauna को कैसे बचाया जा सकता है, सरकार ने क्या किया है। तो सरकार ने भैया क्या किया है, 18 बायोस्फीयर रिजर्व बनाए गए हैं जो कि flora और fauna को बचाने के लिए बनाया है, और इसमें से 10 ऐसे हैं जिनके नाम यहाँ पर हैं, वैसे पढ़ने की इतनी ज़्यादा जरूरत नहीं है, आप चाहें तो पढ़ लें, जिनको कि world network of biosphere reserve में भी शामिल किया गया है। इसके आगे कहा गया है, आगे यहां पर क्या कहा गया, 18 बायोस्फीयर रिजर्व के नाम दिए गए हैं, इसको ध्यान से देख लीजिएगा। इसके अलावा सरकार ने फाइनेंशियल और टेक्निकल असिस्टेंट दिया है बहुत सारे बॉटनिकल गार्डन को 1992 के बाद, ताकि वो एक तरीके से डेवलपमेंट कर सकें, काम कर सकें, ठीक है। इसके अलावा सरकार ने प्रोजेक्ट टाइगर चलाया, प्रोजेक्ट राइनो चलाया, प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड चलाया और बहुत तरीके के प्रोजेक्ट चलाए ताकि जो इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, कुछ जानवर हैं, उनको बचाया जा सके। इसके अलावा इंडिया में 103 नेशनल पार्क्स हैं, 535 Wildlife सेंचुरी हैं, जोलॉजिकल गार्डन है जो कि नेचुरल हेरिटेज को एक तरीके से बचाने की कोशिश कर रहे हैं, बचाने के लिए बनाए गए हैं। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि हम सभी को ये रियलाइज करना होगा कि भाई यार जो नेचुरल इकोसिस्टम है वो हमारे यूज के लिए फायदेमंद है और वो अगर नहीं होगा तो हम नहीं होंगे, उनका होना बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए हमें उसे बचाने की ज़रूरत है। और अगर हम बिना ध्यान दिए उनका सफाया करें, खात्मा करें, तो हमारा जो नेचुरल एनवायरनमेंट है वो भी एक तरीके से खत्म हो सकता है और उसके ऊपर भी खतरा हो सकता है। तो आपको एनवायरनमेंट अपना बचाने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर एक और चीज़ है जानकारी, वो क्या है, माइग्रेटरी बर्ड। माइग्रेटरी बर्ड क्या है कि इंडिया के कुछ खास ऐसे वेटलैंड्स हैं जहां पर माइग्रेटरी बर्ड आते हैं। माइग्रेटरी बर्ड कहने का मतलब है कुछ ऐसे खास बर्ड्स होते हैं जो कि बच्चे देने के लिए या फिर किसी और रीजन से साल में एक बार किसी ना किसी जगह पर ट्रैवल करते हैं, बहुत लंबे दूरी ट्रैवल करते हैं। जैसे रन ऑफ कच्छ जो है वहां पर बहुत दूर, हजारों मील की दूर, हजारों किलोमीटर के दूर से बर्ड्स यहां पर आते हैं और रहते हैं कुछ दिनों तक और फिर चले जाते हैं। अब यहां पर कहें तो यहां पर बहुत सारे और भी बातें हैं, उसको चाहें तो आप देख सकते हैं, जो कि मेन पॉइंट था वो मैंने बता दिया, ठीक है। तो यहां पर ये जो चैप्टर है ये हमारा खत्म होता है। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।